हेलो दोस्तों, I hope आप सब अच्छे होंगे। साथ ही हम लोग UPPCS 2024 के लिए प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं और अभी जो प्रैक्टिस सेट सॉल्व कराया जा रहा है Drishti ias द्वारा पब्लिश किए गए टेस्ट सीरीज को हम लोग सॉल्व कर रहे हैं और यह टेस्ट नंबर 3 है, जिसके अंतर्गत हम लोग G S प्लस करंट अफेयर के क्वेश्चन जो है डिस्कस करेंगे। तो अगर आप लोग प्रैक्टिस सेट सॉल्व करते हैं तो ऐसा नहीं है कि आप लोगों के बस जीएस के क्वेश्चंस तैयार होते हैं, उसके साथ साथ जो है जो current affair important current affair के क्वेश्चंस हैं वो भी आपको एमसीक्यू फॉर्म में देखने को मिलेंगे, तो वो भी आपको साथ साथ में तैयार होते रहेंगे। ठीक है, तो यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे वीडियो के महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दिया करें, अपने दोस्तों साथियों के साथ वीडियो जरूर शेयर कर दें और किसी भी क्वेश्चंस को लेकर के कोई डाउट हो, कन्फ्यूजन हो, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं और उसके साथ साथ कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दे दिया करें। और इसका पीडीएफ भी आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं। और हाँ देखिए, जैसे कि एग्जाम डेट पास में आ रहा है, इसमें किसी भी प्रकार की लापरवाही अब जो है बिल्कुल मानकर चलिए कि बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित होगा, तो इसलिए जो है लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। जो भी आप लोगों ने नोट्स तैयार किए हैं, जहाँ से भी आप पढ़ते हैं, रिवीजन करते रहिए। उसके साथ साथ जो है पर डे कम से कम एक प्रैक्टिस सेट्स आप लोग ज़रूर लगाया करें। ठीक है, पर डे एक प्रैक्टिस सेट जरूर लगाया करें। तो चलिए इसी के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं। और यह जो क्वेश्चंस है आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में देखने को मिलेंगे, दोनों फॉर्मेट में। तो जिस लैंग्वेज में आप लोग कंफर्टेबल हो उसमें क्वेश्चंस पेपर को सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा विधि निर्माण की अवशिष्ट शक्तियों से संबंधित है? अनुच्छेद 248, 249, 250 या फिर 251। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए। अनुच्छेद 248 जो है वह अवशिष्ट विधायी शक्ति जो है इसका उल्लेख करता है। 249 की अगर हम बात करें, इसमें राज्य सूची में शामिल विषय के संबंध में राष्ट्रीय हित में विधि बनाने की संसद की शक्ति का उल्लेख किया गया है कि राज्य सूची में जो विषय शामिल हैं राष्ट्रीय हित में संसद उन विषयों पर कानून बना सकता है, इसका उल्लेख 249 में किया गया है। और 250 में या प-, 250 में जो है आपातकाल के समय, आपातकाल के समय संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकता है, यह जो है अधिकार दिया गया है। अनुच्छेद 251 की बात करें, इसमें बताया गया है कि संसद द्वारा अनुच्छेद 249 और 250 के अधीन बनाई गई विधियों और राज्य के विधानमंडल द्वारा बनाई गई विधियों के बीच असंगतता की स्थिति में जो है, अगर जैसे संसद द्वारा कोई कानून बनाया जाता है और राज्य विधानमंडल द्वारा उस दम सेम कानून जो है बनाया जाता है, तो उस कानून में जो है उन दोनों कानूनों में संसद का कानून प्रभावी होगा। लेकिन अगर जो है राज्य सरकार द्वारा, राज्य सरकार द्वारा अगर राष्ट्रपति के पास जो है इस विचार को लेकर के जाती है और राष्ट्रपति के पास जो है यह विचार लंबित रहता है तब तक जो है राज्य का कानून प्रभावी होगा। और उसके बाद अगर राष्ट्रपति या उसकी सिफारिश स्वीकार करके इस पर निर्णय दे देता है कि राज्य का कानून लागू किया गया तो उस कंडीशन में उसमें राज्य का कानून लागू होगा, ठीक है, नहीं तो संसद का कानून प्रभावी होगा, ठीक। इसका उल्लेख जो किया गया है कि राज्य सरकार के कानून और संसद द्वारा बनाए गए कानून की असंगतता की स्थिति में क्या प्रावधान होगा, इसका उल्लेख दो सौ इक्यावन में किया गया, ठीक है। और अवशिष्ट शक्तियों का जो उल्लेख है दो सौ अड़तालीस में, ठीक, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, इसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सुमेलित करना है। इसमें कुछ अनुच्छेद दिए गए हैं और इस अनुच्छेद में किस राज्य को, इस अनुच्छेद में किस राज्य को जो है विशेष अधिकार दिया गया है उससे सुमेलित करना है। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए, अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए की अगर हम बात करें, इसमें नागालैंड के बारे में विशेष उपबंध किया गया है। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर बी यह असम राज्य को विशेष राज्य का दर्जा देता है, कह सकते हैं कि उसके विशेष उपबंध करता है। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर सी मणिपुर को और अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ई जो है, देखिए यह जो है ई नहीं ये डी होगा, ठीक है, डी जो है आंध्र प्रदेश को, ठीक, आंध्र प्रदेश को। देखिए इसकी अगर हम बात करें तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए। इसकी अगर संदर्भ में हम देखें तो अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर इसमें महाराष्ट्र और गुजरात के बारे में विशेष प्रावधान किया गया है। तीन सौ इकहत्तर ए में नागालैंड के बारे में विशेष प्रावधान है। तीन सौ इकहत्तर बी में असम के बारे में विशेष प्रावधान है। तीन सौ इकहत्तर सी में मणिपुर के बारे में विशेष उपबंध किया गया है। तीन सौ इकहत्तर डी में, तीन सौ इकहत्तर डी में आंध्र प्रदेश के बारे में विशेष उपबंध किया गया है, ठीक। और तीन सौ इकहत्तर ई में तेलंगाना के बारे में विशेष उपबंध है। तीन सौ इकहत्तर एफ में सिक्किम के बारे में विशेष उपबंध किया गया है। तीन सौ इकहत्तर जी मिजोरम, तीन सौ इकहत्तर एच में अरुणाचल प्रदेश को विशेष उपबंध इसमें इसके अंतर्गत किया गया है। तीन सौ इकहत्तर जो आपका आई है, तीन सौ इकहत्तर आई में गोवा के लिए विशेष उपबंध है और तीन सौ इकहत्तर जे में कर्नाटक के लिए विशेष प्रावधान किया गया है, ठीक है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक दो तीन और चार। किसी कीटनाशक की उपस्थिति के कारण हाल ही में हांगकांग में दो लोकप्रिय मसाला ब्रांडों को उत्पादों की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। इसमें आपको बताना है कि किस कीट की उपस्थिति या किस कीटनाशक की उपस्थिति के कारण इस पर प्रतिबंध लगाया गया था। Chlorpyrifos sulphate, atrazine nitrate, diazinon peroxide या फिर एथिलीन ऑक्साइड। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, एथिलीन ऑक्साइड के कारण प्रतिबंध लगा दिया गया था, ठीक है। और इसकी अगर हम बात करें तो इसमें जो प्रतिबंध लगाया गया था वह एमडीएच के तीन मसालों पर प्रतिबंध लगाया गया था, ठीक।
एमडीएच के तीन मसालों पर प्रतिबंध लगाया गया था। ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाता है? मुख्यमंत्री, राज्य का महाधिवक्ता, राज्य का निर्वाचन आयुक्त या फिर राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष। कौन सा विकल्प इसका सही होगा? कूट के हिसाब से आपको सही आंसर का चयन करना है। कूट के हिसाब से सही आंसर का चयन करना है। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, सभी को। देखिए, राज्यपाल के पास कार्यकारी, विधायी, वित्तीय और न्यायिक शक्तियाँ तीनों होती हैं। उसके पास राष्ट्रपति के समान कूटनीतिक, सैन्य और आपातकालीन शक्तियाँ जो है वो नहीं होती हैं, लेकिन इन्हें अगर छोड़ दिया जाए, जैसे अगर ये पूछे कि राज्यपाल और राष्ट्रपति को जो शक्तियाँ प्राप्त है, कौन की शक्तियों में कौन सी शक्तियाँ सेम है, तो ये हो जाएगा। और पूछे कि कौन सी ऐसी शक्ति हो जो केवल राष्ट्रपति को प्राप्त है, राज्यपाल को नहीं, तो उसके अंतर्गत आ जाएगा कूटनीतिक शक्ति, सैन्य शक्ति और आपातकालीन शक्ति। यह केवल राष्ट्रपति को प्राप्त है, राज्यपाल को नहीं, ठीक। और राज्यपाल के बारे में अगर हम कुछ और देखें तो राज्यपाल जो है सरकार की सभी कार्यकारी शक्तियों का औपचारिक रूप से राज्यपाल के नाम से किया जाता है। राज्यपाल जो है यह मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है और ये सभी जो है उसके प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि राज्यपाल जब चाहेगा तब हटा देगा, अर्थात जो है अगर उसे विधानमंडल में सरकार का बहुमत प्राप्त है तो तब तक वह बना रहेगा, ठीक है। जैसा आपका संसद में लागू होता है सेम वही कंडीशन राज्य में लागू होता है। उसके बाद अगर हम देखें राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति भी राज्यपाल द्वारा ही किया जाता है। वह राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति करता है, उसकी सेवा शर्तों और कार्यकाल जो है उसका निर्धारण भी राज्यपाल के द्वारा ही किया जाता है। राज्यपाल ही लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और उनके सदस्यों की भी नियुक्ति करता है, ठीक है, बस नियुक्त करता है। उन्हें हटाने का अधिकार किसके पास है? उनको हटाने का अधिकार राष्ट्रपति के प्राप्त है, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, सभी विकल्प आपके सही हो जाएंगे। निम्नलिखित विषयों में से कौन सा संघ सूची में शामिल नहीं है? कारागार, जनगणना, मुद्रा या फिर बीमा। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, कारागार जो है यह राज्य सूची का विषय है, बाकी जनगणना, बीमा और मुद्रा यह तीनों जो है केंद्रीय विषय या संघ सूची का विषय, ठीक है। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। राज्य क्षेत्र में संसदीय विधान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अनुच्छेद दो सौ उनचास, इसके तहत राज्यसभा राष्ट्रीय हित में राज्य सूची के विषय पर संसद द्वारा कानून बनाने की शक्ति का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद दो सौ बावन, इसमें प्रावधान किया गया है कि यदि दो या दो से अधिक राज्यों के विधानमंडल संकल्प पारित करते हैं तो संसद उन राज्यों के लिए विधि बना सकता है, अर्थात कानून का निर्माण कर सकता है। आपको बताना है कि कौन सा विकल्प इसका सही होगा। कूट के हिसाब से सही आंसर का चयन करना है। देखिए इसकी अगर हम बात करें, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दोनों विकल्प सही हैं, दोनों विकल्प आपके सही हो जाएंगे, ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए, इसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सुनिश्चित करना है। कुछ अनुच्छेद दिए गए हैं और उस अनुच्छेद में क्या प्रावधान किया गया है यह आपको बताना है, ठीक है। उस अनुच्छेद में जो प्रावधान किए गए हैं वो बताने बताने हैं।
अनुच्छेद एक सौ सत्तावन, बात करें अगर अनुच्छेद एक सौ सत्तावन की, इसमें राज्यपाल के रूप में नियुक्ति के लिए जो अर्हताएं होती हैं, किसी भी व्यक्ति को राज्यपाल बनने के लिए उसके पास कौन सी अर्हताएं होनी चाहिए, इसका जो उल्लेख किया गया अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में किया गया है। ठीक, अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में किया गया है। अनुच्छेद एक सौ उनसठ, इसमें राज्यपाल द्वारा शपथ एवं प्रतिज्ञा, राज्यपाल द्वारा राज्यपाल के द्वारा जो शपथ और प्रतिज्ञान लिया जाता है, इसका जो उल्लेख मिलता है अनुच्छेद एक सौ उनसठ में मिलता है। ठीक, तीन हो जाएगा। अनुच्छेद एक सौ तिरसठ की बात करें, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ जो है, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में इसमें जो प्रावधान किया गया है वह है राज्यपाल को सहायता एवं सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगा। राज्यपाल को सहायता एवं सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगा। इसका जो उल्लेख किया गया है वह अनुच्छेद एक, अनुच्छेद जो है एक सौ तिरसठ में किया गया है। अनुच्छेद एक सौ पैंसठ जो है इसमें राज्य के महाधिवक्ता का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में राज्य के महाधिवक्ता का उल्लेख किया गया है। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक, ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संसद को नई अखिल भारतीय सेवाएँ सृजित करने की शक्ति देता है? कौन सा अनुच्छेद जो है संसद को नई अखिल भारतीय सेवा का निर्माण करने का अधिकार देता है? इसका सही आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद तीन सौ बारह। अनुच्छेद तीन सौ बारह संविधान का जो अनुच्छेद तीन सौ बारह है यह संसद को राज्यसभा के संकल्प के आधार पर नई अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन की शक्ति देता है। तो सही आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन बी। और इसके अंतर्गत अगर हम बात करें तो राज्यसभा में उपस्थित एवं मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई सदस्यों के समर्थन या संकल्प पारित करने के बाद संसद द्वारा एक नई अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन किया जा सकता है। ठीक है, सही आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, याद रखिएगा। इसके लिए जो इसके लिए जो आपके समर्थन की आप बात जो की गई है वह है राज्यसभा में उपस्थित एवं मत देने वाले, राज्यसभा में उपस्थित एवं मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत से संकल्प पारित होना चाहिए, तो बी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस वर्ष भारतीय वन सेवा का गठन किया गया था? भारतीय वन सेवा का जो गठन है उन्नीस सौ छियानवे में किया गया था। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, उन्नीस सौ छियानवे में <clears throat> भारतीय वन सेवा का गठन हुआ था। ऑप्शन ए सही है। मुख्यमंत्री की नियुक्ति के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? संविधान में मुख्यमंत्री के चयन और नियुक्ति के लिए कोई विस्तृत प्रक्रिया का प्रावधान नहीं किया गया है। जब विधानसभा में किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त न हो तो राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति के लिए अपने व्यक्तिगत विवेक का उपयोग कर सकता है। कौन सा विकल्प इसका सही होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दोनों विकल्प जो है सही है, दोनों विकल्प आपके सही हो जाएंगे, ऑप्शन ए सही है। संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा भाग, संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा भाग राज्य कार्यपालिका से संबंधित है? भाग पाँच, भाग छः, भाग आठ या फिर भाग नौ। राज्य कार्यपालिका से कौन सा भाग संबंधित है आपको बताना है। देखिए इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, राज्य की कार्यपालिका का जो उल्लेख है भाग छः में किया गया है। केंद्र की कार्यपालिका का जो उल्लेख है भाग पाँच में है, ठीक है, और राज्य की कार्यपालिका का उल्लेख जो है छः में, ठीक। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी सही है। और इसमें अंतर्गत अगर हम देखें तो भाग छः में अनुच्छेद एक सौ तिरपन से लेकर के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में, अनुच्छेद एक सौ सड़सठ तक इसमें जो है राज्य की कार्यपालिका का उल्लेख किया गया, ठीक। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, ऑप्शन बी हो जाएगा भाग छः और अनुच्छेद एक सौ तिरपन से लेकर के एक सौ सड़सठ अनुच्छेद भी याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक संशोधन अधिनियम वस्तु एवं सेवा कर से संबंधित है? वस्तु एवं सेवा कर का संबंध जो है अनुच्छेद एक सॉरी एक सौ एकवें संविधान संशोधन जो दो हज़ार सोलह में किया गया था, इसका संबंध जो है जीएसटी से है, ठीक। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। अंतर्राज्यीय परिषद के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना पुंछी आयोग की अनुशंसा पर की गई थी। राजमन्नार आयोग ने अखिल भारतीय सेवाओं को समाप्त करने की अनुशंसा की थी। कौन सा विकल्प इसका सही है यह बताना है। कूट के हिसाब से आपको सही आंसर का चयन करना है। देखिए इसकी अगर हम बात करें, इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दूसरा सही है, केवल दूसरा सही है। अंतर्राज्यीय परिषद की अगर हम बात करें, संघ और राज्यों के बीच मौजूदा जो व्यवस्था है इसके कार्यक्रम की समीक्षा प्रक्रिया के एक भाग के रूप में सरकार द्वारा उन्नीस सौ अट्ठासी में न्यायमूर्ति सरकारिया, न्यायमूर्ति जो एस आर सरकारिया थे, इनके अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया था। और सरकारिया आयोग की महत्वपूर्ण जो अनुशंसा है इनके द्वारा किया गया था कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अनुसार परिभाषित अधिशेष के साथ परामर्श के लिए एक स्वतंत्र राष्ट्रीय मंच के रूप में अस्थायी अंतर्राज्यीय परिषद के गठन की सिफारिश की थी, ठीक है। और इनकी सिफारिश को मानते हुए सरकार द्वारा जो है जो अंतर्राज्यीय परिषद है इसका गठन किया गया था, ठीक है। तो पुच्छी आयोग नहीं है, सरकारिया आयोग की सिफारिश पर, सरकारिया आयोग जो है इसकी सिफारिश पर अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया गया था। और इसका जो उल्लेख है अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में किया गया है, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा उपबंध संविधान का भाग सही सम्मिलित नहीं है? संघ लोक सेवा आयोग, इसका उल्लेख जो भाग चौदह, आपातकालीन उपबंध भाग, भाग जो है आपका तेरह, आपातकालीन प्रावधान सहकारी समिति भाग दस, नागरिकता भाग तीन। कौन सा विकल्प इसका सही होगा? देखिए इसकी अगर हम बात करें, इसकी अगर हम बात करें तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, संघ लोक सेवा आयोग। संविधान के जो मूल में बाईस भाग तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियाँ थी। वर्तमान समय में भारतीय संविधान में पच्चीस भाग हैं, ठीक है, पच्चीस भाग हैं। और संविधान की अगर हम बात करें छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ, जिसके प्रत्येक वर्ष गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। और भागों की अगर हम बात करें, भाग चौदह संघ लोक सेवा आयोग के बारे में प्रावधान किया गया है। और भाग तेरह जो है, भाग तेरह जो है इसमें व्यापार और वाणिज्य समागम की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है। ठीक, इसमें क्या पूछा था कि कौन सा विकल्प सही सुमेलित है, तो केवल यही सुमेलित है। ठीक है, बाकी तीनों विकल्प गलत हैं। भाग तेरह की अगर हम बात करें तो इसमें व्यापार, वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है। ठीक, और भाग दस जो है, भाग दस में अनुसूचित और अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों का उल्लेख किया गया है। और भाग तीन जो है, यह जो है भाग तीन जो है यह नागरिकता नहीं बल्कि मूल अधिकार से संबंधित है भाग तीन। ठीक, सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, इसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करना है। अनुच्छेद दो सौ तिरसठ, अनुच्छेद दो सौ तिरसठ की बात करें, इसमें किसका प्रावधान किया गया? अनुच्छेद दो सौ, अनुच्छेद दो सौ, सॉरी, अनुच्छेद दो सौ बासठ है। इसमें अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद जो है इसका उल्लेख किया गया अनुच्छेद दो सौ बासठ में। अनुच्छेद एक सौ तेईस संसद की जो अध्यादेश जारी करने की शक्ति है इसका उल्लेख किया गया है। अध्यादेश जारी करने की जो राष्ट्रपति की शक्ति है अनुच्छेद एक सौ तेईस में उसका उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ तिरालीस इसमें सर्वोच्च न्यायालय के सलाहकारी क्षेत्राधिकार का उल्लेख किया गया है और एक सौ पचपन राज्यपाल की नियुक्ति का उल्लेख किया गया है। सही आंसर हो जाएगा दो एक चार तीन, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी हो जाएगा। राज्य के लिए विशेष उपबंधों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसका उल्लेख भारत के संविधान के भाग बाईस में किया गया है। पहाड़ी क्षेत्रों का विनिर्धारण राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति के परामर्श से किया जाता है। सही आंसर क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दोनों विकल्प आपके सही हैं। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसी रीति से पदमुक्त किया जा सकता है जिस रीति से भारत का मुख्य न्यायाधीश को, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को, किसी राज्य के राज्यपाल को या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, जिस रीति से सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है उसी आधार पर भारत के भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाया जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, ऑप्शन बी सही। निम्नलिखित राज्यों में से किसमें या किसमें द्विसदनीय व्यवस्था है? तेलंगाना, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश या फिर बिहार। इसका सही आंसर क्या होगा? कूट के हिसाब से आपको सही आंसर का चयन करना है। देखिए इसकी अगर हम बात करें तो महाराष्ट्र और क्या पूछा कि किसमें द्विसदनीय व्यवस्था है, किसमें जो है द्विसदनीय व्यवस्था है यह बताना है। एक सेकेंड, किसमें द्विसदनीय व्यवस्था यह बताना है। तो इसमें अगर हम बात करें महाराष्ट्र में भी है, तेलंगाना में, उत्तर प्रदेश और बिहार, इन चारों राज्यों में द्विसदनीय व्यवस्था है। ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और इसकी अगर हम बात करें द्विसदनीय व्यवस्था की अगर हम बात करें तो वर्तमान समय में छह राज्य ऐसे हैं जिसमें द्विसदनीय व्यवस्था है। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र और कर्नाटक, इन छह राज्यों में द्विसदनीय व्यवस्था है। तो सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा।
संसद के निर्वाचित प्रतिनिधियों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? चुनाव परिणाम की घोषणा लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा तिहत्तर के अंतर्गत की जाती है। किसी सदस्य द्वारा दल के प्रति निष्ठा में परिवर्तन दल बदल विरोधी कानून के तहत अयोग्यता के अधीन होगा। कौन सा विकल्प सही है? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी। दोनों विकल्प आपके सही हो जाएंगे, ठीक, ऑप्शन बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति के लिए अनुशंसा समिति का सदस्य नहीं होता है? प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्ष का नेता, राज्यसभा में विपक्ष का नेता, प्रधानमंत्री द्वारा नाम नाम निर्दिष्ट केंद्रीय कैबिनेट मंत्री। कौन जो है इसमें शामिल नहीं होता जो समिति बनाई जाती है? देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राज्यसभा में विपक्ष का नेता इस समिति का सदस्य नहीं होता। बाकी प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्ष का नेता और प्रधानमंत्री द्वारा नाम निर्देशित कैबिनेट मंत्री, इन लोगों से मिल करके इस समिति का निर्माण किया जाता है जिसकी अनुशंसा पर मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति होती है। तो सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। राज्य विधानमंडल के दो सत्रों के बीच अधिकतम जो समयांतराल है वह कितना होना चाहिए? अधिकतम समयांतराल कितना होना चाहिए यह आपको बताना है। एक महीना, तीन महीना, छः या फिर नौ महीना। इसका जो सही आंसर है क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राज्य विधानमंडल के दो सत्रों के बीच अधिकतम जो समयांतराल है वह छः महीना से अधिक नहीं होना चाहिए। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन सी। भारत निर्वाचन आयोग के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? निर्वाचन आयुक्तों की सेवा शर्तों और कार्यविधि प्रधानमंत्री द्वारा निर्धारित की जाती है। संविधान में निर्वाचन आयोग के सदस्यों की कार्यविधि निर्दिष्ट नहीं की गई है। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, दूसरा सही है, पहला गलत है। भारतीय निर्वाचन आयोग जो है यह एक अस्थायी और स्वतंत्र निकाय है। इसकी स्थापना भारत के संविधान द्वारा देश में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव जो है सुनिश्चित करने के लिए इसका स्थापना किया गया था। और इसका जो उल्लेख किया गया है अनुच्छेद 324 में इसका उल्लेख किया गया है। इसके साथ साथ यह संसद, राज्य विधानमंडल, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पदों के लिए चुनाव, उसका अधीक्षण, निदेशन और नियंत्रण जो करने की शक्ति है, कुल शक्ति, सारी शक्तियां जो है निर्वाचन आयोग के पास है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें पंचायतों का चुनाव तो राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा कराया जाता है, तो ये तो बाहर ही है। बाकी इस राष्ट्रीय राष्ट्रपति जो है यह मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्तों अधिनियम जो 2023 में इसमें संशोधन किया गया था 2023 में, इसके अनुसार मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति यही करता है। और यह जो है संविधान ने निर्वाचन आयोग के सदस्यों की योग्यता, विधि, शैक्षणिक, प्रशासनिक, न्यायिक निर्धारण, इसका निर्धारण नहीं किया है, तो दूसरा आपका सही हो जाएगा। और इसकी जो आयुक्तों की सेवा शर्तों की कार्यविधि प्रधानमंत्री द्वारा नहीं बल्कि राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित की जाती है।
राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। तो पहला आपका गलत हो जाएगा। इसके साथ साथ संविधान में निर्वाचन आयोग के सदस्यों की कार्यविधि भी निष्पादित नहीं की गई है, ठीक है, दूसरा सही हो जाएगा ऑप्शन डी। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद समाज के गरीब और कमजोर वर्गों के लिए निःशुल्क विधिक सहायता उपलब्ध कराने का बात करता है? इसका जो सही आंसर वो हो जाएगा ऑप्शन सी, अनुच्छेद उनतालीस और capital A sub clause A जो है इसमें गरीब एवं कमजोर तबकों के लिए निःशुल्क एवं विधिक सहायता उपलब्ध कराने की जो राज्य की जो वो है क्या कहते हैं कर्तव्य है, इसका उल्लेख किया गया है और यह एक नीति निर्देशक तत्व है। ऑप्शन सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल के रूप में नियुक्त करने की सुविधा दी थी? इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन द्वारा प्रावधान किया गया था कि कोई किसी एक व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाया जा सकता है, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा। राज्य मुख्य सूचना आयुक्त के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? राज्य मुख्य सूचना आयुक्त बासठ वर्ष की आयु तक पद धारण करता कर सकता है और वे पुनर्नियुक्ति के पात्र होते हैं। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर है, क्या पूछा है कि कौन सा विकल्प सही है, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। ऑप्शन बी दोनों विकल्प जो है गलत है। गलत क्यों है? देखिए, राज्य मुख्य सूचना आयुक्त और अन्य राज्य सूचना आयुक्त केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित अवधि तक या फिर पैंसठ वर्ष की आयु तक पद धारण करते हैं। कब तक? बासठ नहीं पैंसठ है, ठीक है, तो पहला आपका गलत हो जाएगा। और वे पुनर्नियुक्ति के पात्र होते हैं, वे पुनर्नियुक्ति के पात्र नहीं होते हैं, तो ये भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन बी सही है। जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? राज्य का राज्यपाल उच्च न्यायालय के परामर्श से राज्य के भीतर जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति और पदोन्नति के लिए जिम्मेदार होता है। जिला न्यायाधीशों के रूप में नियुक्ति के लिए व्यक्ति के पास अधिवक्ता के रूप में अनुभव होना आवश्यक नहीं है। कौन सा विकल्प इसका सही होगा? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, पहला सही है दूसरा गलत है, ठीक, पहला सही है दूसरा गलत है। और अगर हम बात करें जिला न्यायाधीश के रूप में नियुक्त होने वाले व्यक्ति के पास कम से कम सात वर्ष अधिवक्ता के रूप में कार्य करने का अनुभव होना चाहिए, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि उसके अनुभव बिना अनुभव का हो जाएगा, कम से कम सात वर्ष उसके पास अनुभव होना चाहिए, सात वर्ष का अधिवक्ता के रूप में कार्य करने का। पहला सही है दूसरा गलत। जिला न्यायाधीश की भूमिका और शक्तियों के बारे में कौन सा विकल्प सही है? जिला न्यायाधीश सिर्फ सिविल मामलों की सुनवाई करता है, जिला न्यायाधीश मृत्युदंड नहीं दे सकता है, जिला न्यायाधीश के आदेश के विरुद्ध अपील सर्वोच्च न्यायालय में किया जा सकता है, जिला न्यायाधीश के पास न्यायिक और प्रशासनिक दोनों शक्तियाँ होती हैं। इसमें बताना है कि कौन सा विकल्प सही होगा। देखिए इसका जो सही आंसर वो हो जाएगा ऑप्शन डी, डी सही है, बाकी जो है गलत है। जिला न्यायाधीश सिविल और आपराधिक दोनों मामलों की सुनवाई कर सकता है, तो यह गलत हो जाएगा। जिला न्यायाधीश मृत्युदंड नहीं दे सकता, ऐसा कुछ नहीं, जिला न्यायाधीश द्वारा मृत्युदंड दिया जा सकता है, लेकिन उस मृत्युदंड को इम्प्लीमेंट करने से पहले हाई कोर्ट जो है उस निर्णय जो है उसकी समीक्षा करता है, ठीक, हाई कोर्ट जो है उस निर्णय की समीक्षा करता है, तो ये भी जो है आपका गलत हो जाएगा। जिला न्यायाधीश के आदेश के विरुद्ध अपील सर्वोच्च न्यायालय में नहीं, हाई कोर्ट में होता है। जिला न्यायाधीश या जिला न्यायालय के अपील के बाद जिला न्यायालय के आदेश के विरुद्ध जो अपील किया जाता है वो हाई कोर्ट में किया जाता है, ठीक है। और तो ये भी जो है आपका गलत हो जाएगा। डी, जिला न्यायाधीश के पास न्यायिक और प्रशासनिक दोनों शक्तियाँ होती हैं, यह गलत, यह आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो सही आंसर जो है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ठीक। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा भाग केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित है? किसमें जो है केंद्र राज्य संबंधों का उल्लेख किया गया है? इसका जो सही आंसर साथियों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, केंद्र राज्य संबंधों का जो उल्लेख है भाग ग्यारह में किया गया है, विधायी संबंध और प्रशासनिक संबंध, ठीक है, विधायी संबंध और प्रशासनिक संबंध। लेकिन इसमें अगर हम देखें, थोड़ा अगर और डीप में जा करके देखें तो ये क्वेश्चन गलत लगेगा। क्यों? क्योंकि देखिए, क्योंकि विधायी संबंध और प्रशासनिक संबंध का जो उल्लेख है वो तो भाग ग्यारह में किया गया है, लेकिन जो वित्तीय संबंध है, लेकिन जो वित्तीय संबंध है इसका जो उल्लेख है यह किया गया है भाग बारह में, ठीक है, भाग बारह में। तो जिसमें विधायी संबंध की बात करें अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस से लेकर के दो सौ पचपन, जिसमें विधायी संबंध, प्रशासनिक संबंध दो सौ छप्पन से दो सौ तिरसठ और वित्तीय संबंध दो सौ अड़सठ से दो सौ तिरानवे। तो अगर जो है यह मान के चलिए कि यह क्वेश्चन जो है कंट्रोवर्सी में ही रहेगा, ठीक है। तो क्योंकि इसमें संबंध पूछा है, अगर विधायी संबंध पूछता या फिर प्रशासनिक संबंध पूछता तब तो भी हो जाता, लेकिन इसमें संबंध पूछा है केंद्र राज्य, तो इसके अंतर्गत दो भाग आएंगे, भाग ग्यारह और भाग, भाग दो बारह दोनों आ जाएगा, ठीक है। केंद्र और राज्य विधान की क्षेत्रीय सीमा के बारे में कौन सा विकल्प सही है? राष्ट्रपति को यह निर्देश देने का अधिकार है कि संसद का कोई अधिनियम राज्य के अनुसूचित क्षेत्र पर लागू नहीं होगा या फिर निर्दिष्ट संशोधन और अपवादों के साथ लागू होगा। राष्ट्रपति को मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के जनजातीय क्षेत्रों के संबंध में समान शक्ति प्राप्त है। कौन सा विकल्प इसका सही होगा यह आपको बताना है। देखिए इसकी अगर हम बात करें, इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी अर्थात दूसरा सही है, पहला गलत है। दूसरा सही हो जाएगा, पहला गलत। पहला गलत क्यों है? राज्यपाल को यह निर्देश देने का अधिकार है कि संसद का कोई अधिनियम राज्य के अनुसूचित क्षेत्र पर लागू नहीं होगा या फिर निर्दिष्ट संशोधन और अपवादों के साथ लागू होगा, न कि राष्ट्रपति के पास यह अधिकार है, ठीक है। तो पहला गलत हो जाएगा, दूसरा सही है। अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत प्रदत्त आपातकालीन शक्तियों के बारे में कौन सा विकल्प सही है? राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान केंद्र राज्य सरकारों को कोई भी कार्यकारी निर्देश देने के लिए अधिकृत हो जाता है। राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान केंद्र सरकार राज्य सूची में उल्लिखित किसी भी विषय पर कानून का निर्माण कर सकता है। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर वो हो जाएगा option B, option B, B सही है, अर्थात पहला सही हो जाएगा, दूसरा गलत है। दूसरा गलत क्यों है? देखिए अगर हम बात करें विधायी, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान संसद को राज्य सूची में शामिल किसी भी विषय पर कानून बनाने का अधिकार प्राप्त होता है। हालांकि राज्य विधान सभाओं की जो विधायी शक्तियां वह निलंबित नहीं होती हैं, लेकिन वे संसद के अधिभावी अधिकार के अधीन हो जाती हैं। मतलब इन्हें निलंबित नहीं किया जाता, लेकिन वह संसद के अधीन हो जाती हैं। तो पहला आपका सही है, दूसरा गलत है।
राष्ट्रपति या राष्ट्र राष्ट्रपति शासन पहली बार किस राज्य में लागू किया गया था? राष्ट्रपति शासन जो लागू हुआ था वह पहली बार किस राज्य में लागू हुआ था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सबसे पहले पंजाब में लागू हुआ था। ठीक, और कब लागू हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में। ठीक, उन्नीस सौ इक्यावन में ऑप्शन सी। भारतीय संविधान का भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत की आकस्मिकता नीति से संबंधित है? भारतीय संविधान का कौन किस भाग में या किस अनुच्छेद में आकस्मिकता निधि का उल्लेख किया गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में, अनुच्छेद दो सौ सड़सठ। ठीक, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। भाग बारह, भाग बारह अनुच्छेद दो सौ अड़सठ से लेकर के दो सौ तिरानवे, ठीक है, दो सौ सड़सठ से लेकर दो सौ तिरानवे में इसका उल्लेख किया गया है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option D. Next देखिए, इसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करना है। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करना है। इसमें केंद्र शासित प्रदेश और उसकी स्थापना कब की गई थी उससे सुमिलित करना है। लद्दाख की बात करें, अगर बात करें हम लद्दाख का, लद्दाख का जो स्थापना किया गया था 2019 में, इसका इसे अलग करके जम्मू कश्मीर से एक अलग केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है। दमन दीव जो है इसे उन्नीस सौ बासठ में, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह का स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था, उन्नीस सौ छप्पन में। और दादर एवं नागर हवेली उन्नीस सौ इकसठ, दादर एवं नागर हवेली उन्नीस सौ इकसठ। तो इसका जो सही आंसर वो हो जाएगा ऑप्शन बी, तीन चार एक दो, ऑप्शन बी सही है। केंद्र शासित प्रदेशों के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? दिल्ली एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश है जिसका अपना उच्च न्यायालय है। लक्षद्वीप और पुदुचेरी केरल उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आते हैं। कौन सा विकल्प इसका सही है? इसका जो सही आंसर वो हो जाएगा ऑप्शन ए, पहला सही है, दूसरा गलत है। ठीक है, दूसरा गलत क्यों है? देखिए, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, चंडीगढ़, लक्षद्वीप और पुदुचेरी, यह क्रमशः अगर हम बात करें, अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है कलकत्ता हाई कोर्ट के अंतर्गत आता है। चंडीगढ़ जो है पंजाब पंजाब हरियाणा उच्च न्यायालय जो है इसके अंतर्गत आता है। लक्षद्वीप की अगर हम बात करें तो लक्षद्वीप जो है, लक्षद्वीप आपका केरल हाई कोर्ट के अंतर्गत आता है। ठीक है, लक्षद्वीप केरल हाई कोर्ट केरल उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है और पुदुचेरी जो है मद्रास उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आता है। तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से किस राज्य के पास भारत में सबसे अधिक जीआई टैग है? वर्तमान समय की अगर हम बात करें तो किस राज्य के पास सबसे अधिक जीआई टैग है यह बताना है। इसका जो सही आंसर है, इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के हाल ही में उत्तर प्रदेश के छः उत्पादों को जो है जीआई टैग दिया गया था, जिसके साथ उत्तर प्रदेश के जीआई टैगों की कुल संख्या बढ़ करके पचहत्तर हो गई है। ठीक है, पचहत्तर। अगर इसके बाद कोई अपडेट अपडेटेशन होता है तो आप लोगों को बता दिया जाएगा, लेकिन वर्तमान समय में फ़िलहाल में तो उत्तर प्रदेश ही है। ठीक है, तमिलनाडु के पास जो जीआई टैग है वो अंठावन है, अंठावन।
और इसी के साथ तमिलनाडु जो है दूसरे नंबर पे है, उत्तर प्रदेश आपका पहले नंबर पे, ऑप्शन सी हो जाएगा। किस समिति ने पहली बार पंचायत चुनाव के सभी स्तरों पर राजनीतिक दलों की आधिकारिक भागीदारी की अनुशंसा की थी? अशोक मेहता, बलवंत राय मेहता, जी वी के राव या फिर एल एम सिंघवी। इसका सही आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, अशोक मेहता समिति। अशोक मेहता समिति की अगर हम बात करें तो इसका जो गठन किया गया था यह 1977 में किया गया था। 1977 में अशोक मेहता समिति का गठन किया गया था और इनके द्वारा जो है द्विस्तरीय, इनके द्वारा जो है द्विस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की बात की गई थी, अनुशंसा की बात की गई थी। और इसके साथ साथ जो है इन्होंने, इन्होंने पंचायत में राजनीतिक दलों की भागीदारी को बढ़ाने की भी अनुशंसा की थी। ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? इस अधिनियम द्वारा भारत के संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची शामिल की गई। इस अधिनियम द्वारा भारत के संविधान में एक नया भाग नौ एस जोड़ा गया। कौन सा विकल्प इसका सही होगा यह बताना है। देखिए इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, पहला सही दूसरा गलत है, पहला सही दूसरा गलत है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन की अगर हम बात करें उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, जिसके द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी, आपका सही है। दूसरा गलत क्यों है? दूसरा गलत इसलिए है क्योंकि यह जो अंश जो भाग नौ ए जोड़ा गया था यह नगर पालिका के लिए जोड़ा गया था। ठीक है, जो चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था उसके अंतर्गत जोड़ा गया था, न कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन के अंतर्गत। तिहत्तरवां संविधान संशोधन के अंतर्गत जो है इसे के अंतर्गत जो है भाग जो जोड़ा गया था यह आपका नौ जोड़ा गया था और नगर पालिका के अंतर्गत भाग नौ ए जोड़ा गया था। ठीक है, तो पहला सही हो जाएगा, दूसरा गलत। निम्नलिखित में से कौन सा पंचायतों के अंतर्गत रखे गए कार्यात्मक विषयों में शामिल नहीं है? सामाजिक वानिकी और कृषि वानिकी, गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत, पशु तालाब, पशुओं के प्रति क्रूरता की रोकथाम, बाजार और मेला। कौन पंचायती राज के अंतर्गत नहीं आता है ये आपको बताना है। देखिए इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ऑप्शन सी पशु तालाब, पशुओं के प्रति क्रूरता की रोकथाम। देखिए इसमें अगर हम बात करें ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायतों को उनतीस विषय सौंपी गई हैं। ठीक है, उनतीस विषय सौंपी गई हैं और इसमें कौन कौन से शामिल हैं तो कृषि, कृषि विस्तार सेवा, भूमि सुधार, भूमि सुधारों का कार्यान्वयन, भूमि संगठन चकबंदी हो गया, लघु सिंचाई जल प्रबंधन और वाटर सेट का विकास, पशुपालन, डेयरी फार्मिंग, मुर्गी पालन, मत्स्य उद्योग, सामाजिक वानिकी, कृषि वानिकी, ग्रामीण आवास, पेयजल का प्रावधान, ईंधन चारा आपूर्ति, सड़क पुल घाट और जलमार्गों का निर्माण एवं रखरखाव, ग्रामीण विद्युतीकरण और विद्युत वितरण, गैर पारंपरिक ऊर्जा के स्रोत, स्थानीय बाजार और मेला का प्रबंधन, ये सभी जो है आपके पंचायतों के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, इसमें पशु तालाब, पशुओं के प्रति क्रूरता की रोकथाम यह जो है आपके इसके अंतर्गत नहीं आता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक, निम्नलिखित में से कौन तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम के तहत अनिवार्य उपबंध नहीं है? मध्यवर्ती एवं जिला स्तर पर पंचायतों के अध्यक्ष पद के लिए अप्रत्यक्ष चुनाव, पंचायतों के लिए चुनाव लड़ने हेतु न्यूनतम आयु इक्कीस वर्ष, सभी तीनों स्तरों पर पंचायतों में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण, ग्राम सभा को ग्राम स्तर पर कर एवं शुल्क लगाने की शक्ति और कार्य देना। कौन इसमें शामिल नहीं है यह बताना है। देखिए इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, जो अनिवार्य प्रावधान किए गए थे, अनिवार्य और स्वैच्छिक प्रावधान, इसके अंतर्गत आपका ग्राम सभा को ग्राम स्तर पर कर एवं शुल्क लगाने की शक्ति और कार्य प्रदान करना, यह इसमें शामिल नहीं है। ठीक है, ऑप्शन डी। निम्नलिखित समितियों पर विचार कीजिए और इन्हें कालक्रम में व्यवस्थित करना। गाडगिल समिति, थुंगन, एल एम सिंघवी और जी वी के राव समिति, इन्हें जो है इनका आ, क्या कहते हैं, इनका गठन कब किया गया था उससे लेकर के इसे लगाना है आपको। ठीक है, देखिए इसमें अगर हम बात करें गाडगिल समिति, इसमें अगर हम बात करें गाडगिल समिति का, गाडगिल समिति का जो गठन किया गया था, गाडगिल समिति का जो गठन किया गया था उन्नीस सौ अठासी में किया गया था। ठीक है, थुंगन समिति का जो गठन है, थुंगन समिति का जो गठन है यह किया गया था आपका पी के थुंगन दो हज़ार सात अठासी, पी के थुंगन, इसे जो इसका जो गठन किया गया था इसका गठन भी उन्नीस सौ अठासी में ही हुआ था। ठीक है, पी के थुंगन समिति का गठन भी उन्नीस सौ अठासी में ही हुआ था। एल एम सिंघवी समिति का जो गठन है, एल एम सिंघवी समिति का गठन उन्नीस सौ छियासी में किया गया था, उन्नीस सौ छियासी में। जी वी के राव समिति का जो गठन है यह किया गया था उन्नीस सौ पचासी में, उन्नीस सौ पचासी में किया गया था। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है, क्या पूछा, सही आंसर पूछा है, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन चार तीन दो एक, चार तीन दो एक। ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑप्शन बी सही है। देखिए इसमें गाडगिल समिति और थुंगन समिति इन दोनों का गठन जो है उन्नीस सौ अठासी में ही किया गया था, लेकिन थुंगन समिति के बाद गाडगिल समिति का गठन हुआ था। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, इसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करना है। सूची फर्स्ट को सूची से पंचायत लेखाओं की संपरीक्षा का उल्लेख इसमें किया गया है। पंचायत लेखाओं की, पंचायत लेखाओं की संपरीक्षा का जो उल्लेख किया गया है अनुच्छेद दो सौ तिरालीस जे में किया गया है। ठीक है, राज्य वित्त आयोग का उल्लेख, राज्य वित्त आयोग का जो उल्लेख किया गया है, राज्य राज्य वित्त आयोग का जो उल्लेख किया गया है अनुच्छेद दो सौ तिरालीस आई, अनुच्छेद दो सौ तिरालीस आई में राज्य वित्त आयोग का उल्लेख किया गया है, ठीक। और पंचायतों के चुनाव, पंचायतों के चुनाव का जो उल्लेख किया गया है वह दो सौ तिरालीस के, पंचायतों के लिए निर्वाचन या चुनाव का उल्लेख दो सौ तिरालीस के में किया गया है। और पंचायत में जो आरक्षण का प्रावधान किया गया है अनुच्छेद दो सौ तिरालीस डी में किया गया है, ठीक है, दो सौ तिरालीस डी में आरक्षण का उल्लेख किया गया है। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, चार तीन दो एक ऑप्शन डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस संकल्प को स्थानीय स्वशासन का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? मेयो का संकल्प, रिपन का, मॉन्टेग्यू का या फिर मेटकॉफ का? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, रिपन के संकल्प को पंचायतों का या स्थानीय स्वशासन का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। और कब का था यह? अठारह सौ बयासी का संकल्प था, ऑप्शन बी। राज्य के राज्यपाल और मुख्यमंत्री के कार्यकाल के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? राज्यपाल किसी भी समय राष्ट्रपति को त्यागपत्र सौंपकर त्याग अपना पद त्याग सकता है। मुख्यमंत्री राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। इसका जो सही आंसर है क्या होगा? कूट के हिसाब से आपको सही आंसर का चयन करना है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दोनों विकल्प सही है। आपातकालीन उपबंधों के बारे में कौन सा कथन सही है? चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम ने राष्ट्रपति को राष्ट्रीय आपातकाल के दायरे को भारत के एक विशिष्ट क्षेत्र तक सीमित करने का अधिकार दिया। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा को न्यायिक समीक्षा से मुक्त कर दिया गया था। कौन सा विकल्प इसका सही होगा? इसका जो सही आंसर है, क्या पूछा कि कौन सा विकल्प सही है, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, दोनों विकल्प गलत है। ठीक है, दोनों विकल्प गलत हो जाएंगे। देखिए, राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा संपूर्ण देश या इसके किसी विशिष्ट क्षेत्र पर लागू हो सकता है। उन्नीस सौ छिहत्तर बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा राष्ट्रपति को राष्ट्रीय आपातकाल के दायरे को भारत के निर्दिष्ट हिस्से तक सीमित करने की अनुमति दी गई थी। ठीक है, यह बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा किया गया था, न कि चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा। ठीक है, और उसके साथ साथ अड़तीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर द्वारा प्रावधान किया गया था कि आपातकाल की घोषणा को न्यायिक समीक्षा से मुक्त कर दिया गया था। ठीक, यह किया गया था किसके द्वारा? अड़तीसवां संविधान संशोधन द्वारा किया गया था, जिसे पुनः चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा बहाल कर दिया गया था। इसमें प्रावधान किया गया कि अगर मनमाना या असंवैधानिक रूप से आपातकाल की घोषणा की जाती है तो उसकी न्यायिक समीक्षा की जाएगी। ठीक है, चौवालीसवां संविधान संशोधन इसे समाप्त कर दिया गया था और अड़तीसवां संविधान संशोधन द्वारा इसे लागू किया गया था। तो दोनों विकल्प गलत हो जाएंगे। लोक अदालत के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? लोक अदालत में कोई न्यायालय शुल्क देय नहीं है, यह आपराधिक मामलों का निपटान प्रदान नहीं करता है। कौन सा विकल्प इसका सही है? देखिए, पहला सही हो जाएगा, दूसरा गलत है, पहला सही है, दूसरा गलत है। ठीक, लोक अदालत की अगर हम बात करें, लोक अदालत इसमें जो है आपराधिक प्रवृत्ति के मामलों का निपटान भी किया जाता है। ठीक है, तो दूसरा गलत है।
ऑपरेशन मेघदूत जिस जिसमें जिसने अप्रैल 2024 में अपने को 40 वर्ष पूर्ण किया, किससे संबंधित है? ऑपरेशन मेघदूत का संबंध किससे है जिससे अप्रैल 2040 में 40 वर्ष पूरा हो गया है? परमाणु परीक्षण, बांग्लादेश मुक्ति, नागा विद्रोह या फिर सियाचिन ग्लेशियर में संघर्ष। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सियाचिन ग्लेशियर में संघर्ष। ठीक, ऑप्शन डी इसका सही है। और 2024 में इसे 40 वर्ष कंप्लीट हो गए तो हो सकता है कि इससे क्वेश्चंस बन जाए। इसे लॉन्च किया गया था उन्नीस सौ चौरासी में। ठीक है, ऑप्शन डी। भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ सत्ताईस किससे संबंधित है? किसी न्यायाधीश का एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में स्थानांतरण, कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति, सभी न्यायालयों के अधीक्षण की उच्च न्यायालय की शक्ति या फिर कुछ रीट जारी करने की उच्च न्यायालय की शक्ति। इसका सही आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, सभी न्यायालयों के अधीक्षण की उच्च न्यायालय की शक्ति का जो उल्लेख है अनुच्छेद दो सौ सत्ताईस में किया गया है, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से किसे सिनेमा में अपने उत्कृष्ट योगदान के लिए तृतीय लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? यह पुरस्कार दिया गया था अमिताभ बच्चन को। ठीक है, अमिताभ बच्चन को यह पुरस्कार दिया गया था। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और पहला जो दीनानाथ लंग दीनानाथ लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार है पहला वाला, यह दिया गया था प्रधानमंत्री मोदी को। ठीक है, और तीसरा जो है अमिताभ बच्चन को। रीट क्षेत्राधिकार के संदर्भ में, रीट क्षेत्राधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? उच्च न्यायालय को अपने क्षेत्रीय न्यायाधिकरण के बाहर भी रीट जारी करने की शक्ति है। सर्वोच्च न्यायालय केवल मूल अधिकारों के प्रवर्तन के लिए ही रीट जारी कर सकता है। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर साथियों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, दोनों विकल्प सही है। ठीक, दोनों विकल्प। देखिए जो हाई कोर्ट है अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत मूल अधिकार के साथ साथ अन्य जो अधिकार हैं उनके विरुद्ध भी रिट जारी कर सकता है। ठीक है, और लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो है यह केवल अनुच्छेद बत्तीस के तहत केवल मूल अधिकार के प्रवर्तन के लिए ही रिट जारी कर सकता है। ठीक, उच्च न्यायालय के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही नहीं है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की पेंशन राज्य की संचित निधि पर भारित होता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के अवकाश और पेंशन समय समय पर संसद द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। इसका सही आंसर क्या होगा? मतलब कौन सा विकल्प गलत है, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पेंशन राज्य की संचित निधि नहीं, उच्च न्यायालय का जो वेतन होता है वह राज्य की संचित निधि से दिया जाता है, लेकिन जो पेंशन होता है वह केंद्र की संचित निधि से दिया जाता है। ठीक है, तो बी गलत हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन राज्य नौ वर्ष संस्मृत नहीं है? पश्चिम बंगाल महाविषुव संक्रांति, तमिलनाडु में पुथंडु संक्रांति मनाया जाता है, हिमाचल प्रदेश में विशु और असम में रोगाली बिहू। कौन सा विकल्प इसमें से गलत है? इसका जो सही आंसर वो हो जाएगा ऑप्शन सी, हिमाचल प्रदेश में विशु यह गलत है। ठीक है, हिमाचल प्रदेश में विशु मनाया जाता है, यह गलत हो जाएगा, तो सी जो है वो सही है। निम्नलिखित में से किस कण को गॉड पार्टिकल्स के नाम से जाना जाता है? किस कर किस कण को गॉड पार्टिकल्स के नाम से जाना जाता है? जो हिग्स बोसान है इसे गॉड पार्टिकल्स कहा जाता है। ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा पुस्तक या फिर लेखक सही सुमिलित है? Knife Salman Rushdie, the idea of democracy D Subbarao, just a mercenary Sam Pitroda, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। कौन सुमिलित है यह बताना है। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा option A, option A knife Salman Rushdie. ठीक है, नाइफ की अगर हम बात करें, knife meditation after a attempted murder Salman Rushdie की पुस्तक है। ठीक है, इसके साथ साथ मिडनाइट चिल्ड्रेन एवं द स्टैनिक वर्सेज के लेखक की रचना भी इनके द्वारा ही की गई थी। जस्ट ए मर्सिनरी यह जो रिजर्व बैंक के पूर्व जो प्रमुख है दुब्बुरी सुब्बा राव द्वारा का स्मरण है। ठीक है, सुब्बा राव की रचना है जस्ट ए मर्सिनरी। ठीक, और आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी की रचना जो है, आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी की रचना सैम पित्रोदा ने की थी। ठीक, और जस्ट ए मर्सिनरी की रचना डी सुब्बा राव ने की थी। ठीक है, तो पहला आपका सही है, बाकी दोनों गलत है। नेक्स्ट देखिए, इसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सुमित करना है। सीतवे पतन कहाँ पे है? सीतवे पतन की अगर हम बात करें तो यह है म्यांमार में। चाबहार बंदरगाह, चाबहार बंदरगाह कहाँ पे है? चाबहार बंदरगाह जो है यह ईरान में है। और चटोगांव, चटोगांव या चटोग्राम पोर्ट यह कहाँ पे है? यह आपके बांग्लादेश में है। और दुक्कम पोर्ट है, दुक्कम पोर्ट है ओमान में। ठीक है, और सीतवे बंदरगाह है म्यांमार में। ठीक, सही आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, चार दो एक तीन, चार दो एक तीन, ऑप्शन ए सही है। अप्रैल दो हज़ार चौबीस में निम्नलिखित में से किसे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के प्रबंध निदेशक के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए चुना गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए क्रिस्टीना जॉर्जिवा को, ऑप्शन ए। किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा राज्य के मंत्रियों की कुल संख्या को विधानसभा की क्षमता के पंद्रह प्रतिशत तक सीमित करने वाला प्रावधान शामिल किया गया, जिसमें न्यूनतम बारह मंत्री हो सकते हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इक्यानबेवां संविधान संशोधन द्वारा यह प्रावधान किया गया कि कुल मंत्रियों की संख्या, राज्य के कुल मंत्रियों की संख्या विधानसभा के विधानसभा की कुल क्षमता के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगा और बारह प्रतिशत से कम नहीं होगा। ठीक है, बारह मंत्रियों से कम नहीं, पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका। ठीक, राज्य विधानमंडल सत्र का सत्रावसान कौन करता है? राज्य की विधानमंडल के सत्र का जो सत्रावसान है राज्यपाल द्वारा किया जाता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन कैबिनेट के बारे में सही है? कौन सा कथन कैबिनेट के बारे में सही है? राज्य सरकार का सर्वोच्च कार्यकारी प्राधिकारी है या मुख्यमंत्री का सलाहकार निकाय है? कौन सा विकल्प इसका सही होगा? इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, अर्थात पहला सही दूसरा गलत है। दूसरा गलत क्यों है? दूसरे की अगर हम बात करें तो यह जो है राज्यपाल के लिए एक सलाहकार निकाय होता है, न कि मुख्यमंत्री के लिए। ठीक है, साधारण विधेयक के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? इसे सिर्फ लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है, इसे सिर्फ मंत्री द्वारा ही प्रस्तुत किया जा सकता है। कौन सा विकल्प इसका सही होगा? इसका जो सही आंसर साथियों वो हो जाएगा ऑप्शन बी, दोनों विकल्प गलत है। इसे लोकसभा या राज्यसभा कहीं भी पेश किया जा सकता है और इसे मंत्री या फिर गैर मंत्री दोनों के द्वारा प्रस्तुत किया जा सकता है। ठीक है, तो सही आंसर हो जाएगा बी।
निम्नलिखित में से कौन सा गैर संवैधानिक निकाय है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, नीति आयोग, केंद्रीय सूचना आयोग, केंद्रीय सतर्कता आयोग। इसमें बताना है कि कौन गैर संवैधानिक निकाय है। देखिए इसका जो सही आंसर है, कूट के हिसाब से आपको बताना है, इसका जो सही आंसर वो हो जाएगा ऑप्शन डी, सभी। ठीक है, यह सभी जो है गैर संवैधानिक निकाय है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की बात करें, यह एक सांविधिक निकाय है, ठीक है, अर्थात संवैधानिक नहीं है, गैर संवैधानिक, सांविधिक है, ठीक, और जिसका स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया। कब किया गया था? उन्नीस सौ तिरानवे में, याद रखिएगा, ठीक है, उन्नीस सौ तिरानवे में। नीति आयोग की बात करें, नीति आयोग जो है यह नीति आयोग जो है यह सरकार का प्रमुख थिंक टैंक है जो नीतिगत इनपुट प्रदान करता है, और इसका स्थापना किया गया था दो हज़ार पंद्रह में, दो हज़ार पंद्रह में। केंद्रीय सूचना आयोग, केंद्रीय सूचना आयोग का स्थापना किया गया था दो हज़ार पाँच में, दो हज़ार पाँच में किया गया था, ठीक है। और यह जो है ये भी जो है कोई संवैधानिक संस्था नहीं है। सीबीसी की अगर हम बात करें, केंद्रीय सतर्कता आयोग, इसका जो गठन है के संथानम समिति की सिफारिश पर उन्नीस सौ चौंसठ में किया गया था, ठीक, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन तैंतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक दो हज़ार चौबीस में जूरी सदस्य के रूप में नियुक्त होने वाला पहला भारतीय, पहली भारतीय महिला बन गई है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बिल्किस मीर। और यह कहाँ की है? जम्मू कश्मीर की है, इसलिए यह ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ऑप्शन डी हो जाएगा। भारत का पहला सैन्य ग्रेड भू स्थानिक उपग्रह टी सैट फर्स्ट ए किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? इसे लॉन्च किया गया था टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड द्वारा, टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड द्वारा। ऑप्शन ए इसका सही है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला ट्रांस शिपमेंट बंदरगाह है? भारत का पहला ट्रांस शिपमेंट बंदरगाह कौन सा है बताना। न्यू मंगलोर, बिझिनजाम, मुर्मुगांव या फिर कांडला। इसका सही आंसर हो जाएगा option B, Vizhinjam, option B सही है, ठीक है। और यह भारत का पहला ट्रांस शिपमेंट बंदरगाह है और यह है कहाँ पे? यह केरल में स्थित है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अधीनस्थ न्यायालयों के संगठन को विनियमित करने का प्रावधान करता है? कौन इसका प्रावधान करता है? देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अनुच्छेद दो सौ तैंतीस से लेकर के दो सौ सैंतीस, अनुच्छेद दो सौ तैंतीस से लेकर के दो सौ सैंतीस। मिलियन मियावाकी परियोजना एक समुदाय के नेतृत्व वाली पहल है जिसका उद्देश्य तंग शहरी स्थानों में बड़े पैमाने पर वनीकरण के माध्यम से भारतीय शहरों में वायु गुणवत्ता में सुधार करना। यह जो है किस देश के दूतावास इसमें शामिल हुआ है, मतलब किस देश के दूतावास द्वारा मियावाकी पद्धति विकसित करने में मदद किया जा रहा है, यह बताना है। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन बी जापान, ठीक है, जापान हो जाएगा, ऑप्शन बी सही है। भारत उज्बेकिस्तान संयुक्त सैन्य अभ्यास जो डस्टलिक है, इसके पांचवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया था? इसके पांचवें संस्करण का आयोजन जो है वो टर्मेज में हुआ था। भारत उज्बेकिस्तान संयुक्त सैन्य अभ्यास डस्टलिक फाइव, इसके पांचवें संस्करण का आयोजन जो है पंद्रह से लेकर के अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक उज्बेकिस्तान के टर्मेज में आयोजित किया गया, ठीक है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, इसमें कुछ दिवस दिए गए हैं और उसे कब मनाया जाता है उसे आपको स्मरित करना है, ठीक है। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस की अगर हम बात करें पंचायती राज दिवस की अगर हम बात करें, यह मनाया जाता है कब? यह मनाया जाता है पंचायती राज दिवस चौबीस अप्रैल को। चौबीस अप्रैल को पंचायती राज दिवस के रूप में मनाया जाता है। विश्व होम्योपैथी दिवस तीस अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक। विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है अट्ठारह अप्रैल को और विश्व जल दिवस मनाया जाता है बाईस मार्च को। इसका सही आंसर हो जाएगा दो तीन चार एक, ऑप्शन सी दो तीन चार एक। निम्नलिखित में से कौन सौ से अधिक वर्षों में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की प्रथम महिला कुलपति बनी है? अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति जो है कौन बनी है? इसका सही आंसर हो जाएगा option C Naima Khatun. Naima Khatun option C हो जाएगा। हिंगलाज माता मंदिर निम्नलिखित में से किस पड़ोसी देश में स्थित है? हिंगलाज मंदिर जो है किस देश में स्थित है? इसका जो सही आंसर वो हो जाएगा ऑप्शन डी, पाकिस्तान में स्थित है हिंगलाज माता मंदिर, ठीक है। और यह पाकिस्तान के बलूचिस्तान में स्थित है, ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी टी ट्वेंटी क्रिकेट में पाँच सौ छक्के का रिकॉर्ड बनाने वाला पहला भारतीय बन गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रोहित शर्मा। निम्नलिखित में से किस संगठन ने नवीकरणीय ऊर्जा वित्त पोषण के लिए स्कॉच पुरस्कार 2024 जीता है? ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड, केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण, अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड या फिर राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड द्वारा यह पुरस्कार दिया गया है, ठीक है, इसको यह पुरस्कार प्राप्त हुआ है, ऑप्शन ए हो जाएगा। सिपरी रिपोर्ट 2023 के बारे में कौन सा कथन सही है? भारत विश्व में हथियारों का चौथा सबसे बड़ा खर्च करने वाला देश है, हथियारों पर चौथा सबसे अधिक खर्च करने वाला देश है। और अमेरिका और चीन ने 2023 में वैश्विक सैन्य खर्च का लगभग आधा हिस्सा व्यय किया था। कौन सा विकल्प इसका सही होगा? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, दोनों विकल्प सही है, ठीक है। पूरी दुनिया मिलकर के जितना सैन्य खर्च करती है, ठीक है, उसका पचास प्रतिशत केवल दो देश करते हैं, अमेरिका और चाइना, ठीक है, दोनों विकल्प सही हो जाएगा। और इस मामले में सैन्य खर्च के मामले में अपना भारत जो है चौथे नंबर पे है। कच्चातीवू द्वीप कहाँ पर स्थित है? यह बहुत ज़्यादा इसको लेकर के विवाद हुआ था, कहाँ पे है यह बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पाक की खाड़ी में, ठीक है। <clears throat> यह पाक की खाड़ी में स्थित है और इसे इंदिरा गांधी द्वारा इंदिरा गांधी द्वारा इस द्वीप को श्रीलंका को दे दिया गया था, जिस कारण जो है वर्तमान समय में बहुत ज़्यादा चर्चा में था। क्यों? क्योंकि इसको वापस लेने की सरकार से डिमांड की जा रही है, ठीक। और यह कब दिया गया था? उन्नीस सौ चौहत्तर में इसे श्रीलंका को दे दिया गया था, ऑप्शन बी हो जाएगा। राजस्थान का राज्य पक्षी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड निम्नलिखित में से किस कारण से लगातार संकट में है? आक्रामक विदेशी पक्षी प्रजातियों का आक्रमण, विद्युत ट्रांसमिशन लाइनों से टकराना, बिजली का झटका, डाइक्लोफेनक जैसी दवाओं का व्यापक उपयोग या फिर उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का उन्मूलन। सही आंसर क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विद्युत ट्रांसमिशन लाइनों से टकराना और बिजली के झटके के कारण जो है इसकी संख्या में तेजी से गिरावट आ रहा है, या कह सकते हैं कि इसकी मृत्यु का प्रमुख कारण बना है। A S K private wealth Hurun India future unicorn index 2024 के अनुसार भारत में दो हज़ार भारत में यूनिकॉर्नों की संख्या कितनी है 2024 में, यह बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सड़सठ है, सड़सठ।
और यूनिकॉर्न के मामले में भारत जो है तीसरे नंबर पे है, भारत तीसरे नंबर पे है। पहले नंबर पे है अमेरिका, दूसरे नंबर पे है चाइना और भारत इस मामले में तीसरे नंबर पे है। केंद्र सरकार की ईशान पहल का प्राथमिक लक्ष्य क्या है? वायु यातायात एटीएम को परिष्कृत और मजबूत करना, उच्च अध्ययन के लिए स्टीम छात्रों को वित्तीय सहायता, स्कूली छात्रों में वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा देना या फिर सौर ऊर्जा अपनाने के लिए राष्ट्रीय नीति विकसित करना। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वायु यातायात प्रबंधन एटीएम को परिष्कृत करना और मजबूत करना। ठीक, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड आईएनसीबी का सदस्य चुना गया? किसे चुना गया है इसका सदस्य? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जगजीत पावाडिया को। जगजीत पावाडिया को ऑप्शन बी हो जाएगा। विश्व साइबर अपराध सूचकांक 2024 में भारत का स्थान क्या है? विश्व साइबर अपराध सूचकांक 2024 में भारत किस नंबर पे है? भारत का स्थान जो है इसमें दसवां है। ठीक, मतलब है जो साइबर अपराध का खतरा होता है उसके प्रबंधन करने के मामले में भारत जो है दसवें नंबर पे है। ठीक है, तो इसकी स्थिति जो है यह प्रमुख है जो साइबर अपराध हॉटस्पॉट में दसवें स्थान पर है, जो साइबर अपराध के सबसे महत्वपूर्ण राष्ट्रीय स्रोतों की रैंक दिया जाता है। ठीक है, और इस सूचकांक में रूस पहले नंबर पर है, इसके बाद यूक्रेन, चीन, अमेरिका, नाइजीरिया और रोमानिया का स्थान आता है। पहले नंबर पे कौन, याद रखिएगा रूस है और भारत जो है यह दसवें नंबर पे है। निम्नलिखित में से किस शतरंज खिलाड़ी ने 2024 में शतरंज कैंडिडेट्स टूर्नामेंट जीतने के बाद विश्व शतरंज चैंपियनशिप फीडे के लिए क्वालिफाई किया है? किसके द्वारा क्वालिफाई किया गया था? डी गुकेश द्वारा, ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, इसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करना है। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करना है। कुछ उच्च न्यायालय दिए गए हैं और इनकी स्थापना कब हुई थी उसे सम्मिलित करना है। देखिए, इलाहाबाद उच्च न्यायालय की बात करें, इसका स्थापना हुआ था अठारह सौ छियासठ में। छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय का स्थापना किया गया था 2002 में। ठीक, हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में और राजस्थान उच्च न्यायालय उन्नीस सौ उनचास में। ठीक है, सही आंसर हो जाएगा आपका चार दो तीन एक, ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से कौन सा आयोग मंत्रालय सही सुमिलित नहीं है? संघ लोक सेवा आयोग कार्मिक मंत्रालय के अंतर्गत आता है, कर्मचारी चयन आयोग गृह मंत्रालय के अंतर्गत, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत आता है, भारत का निर्वाचन आयोग विधि एवं न्याय मंत्रालय के अंतर्गत। कौन सा विकल्प इसमें से गलत है? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, कर्मचारी चयन आयोग गृह मंत्रालय यह गलत है। कर्मचारी चयन आयोग जो है यह कार्मिक मंत्रालय के अंतर्गत आता है। ठीक है, कार्मिक मंत्रालय के अंतर्गत भी गलत है। निम्नलिखित में से कौन राज्य सूची का विषय है? अंतर्राज्यीय व्यापार और वाणिज्य, उच्च न्यायालय का गठन, पुलिस, मादक पेय पदार्थ। कोड के हिसाब से आपको सही आंसर का चयन करना है और बताना है कि कौन जो है राज्य सूची का विषय है। इसका जो सही आंसर वो हो जाएगा ऑप्शन सी, पुलिस और मादक पेय पदार्थ, यह दोनों जो है राज्य सूची का विषय है। ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा।
निम्नलिखित में से किसने आपातकालीन प्रावधानों की आलोचना की क्योंकि वे संवैधानिक तानाशाही स्थापित करेगा? किसने इसकी आलोचना की थी? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, टी टी कृष्णमाचारी ने आपातकालीन जो प्रावधान है इसकी आलोचना की थी। क्यों? क्योंकि यह जो है संवैधानिक तानाशाही को स्थापित करेगा, ठीक है, जिस कारण इसकी आलोचना किया गया था। ऑप्शन ए हो जाएगा। किस संविधान संशोधन अधिनियम ने पुदुचेरी को भारत के केंद्र शासित प्रदेश के रूप में स्थापित किया था? किस संविधान संशोधन द्वारा इसका स्थापना किया गया था? देखिए इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, चौदहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ द्वारा, ठीक है, चौदहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ द्वारा। सही आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक। दादर नागर हवेली का उन्नीस सौ चौवन में पुर्तगाली की स्वतंत्रता तक पुर्तगाल के शासन के अधीन था। इसके बाद जो है दसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ द्वारा दादर नागर हवेली को भारत का केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। और गोवा दमन दीव की अगर हम बात करें तो इसे बारहवीं संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ में बनाया गया। पुदुचेरी की अगर हम बात करें तो पुदुचेरी को जो है चौदहवीं संविधान संशोधन द्वारा भारत का केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। तेईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को पृथ्वी दिवस समारोह के एक भाग के रूप में भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी का स्थापना कहाँ पे किया गया है? वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R नई दिल्ली में, सी एस I R नई दिल्ली में किया गया, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। पद्म पुरस्कार दो हज़ार चौबीस के बारे में कौन सा विकल्प सही है? यह पुरस्कार भारत के राष्ट्रपति द्वारा गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर वितरित किया जाता है। श्री बिंदेश्वर पाठक को 2024 में मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। कौन सा विकल्प इसका, कौन सा विकल्प सही है यह बताना है, ठीक है, कौन सा विकल्प जो है सही है, जी हाँ, इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी जो है इसका सही हो जाएगा, ठीक है, दूसरा सही है, पहला गलत है। देखिए इसकी अगर हम बात करें देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से जो तीन श्रेणियां हैं उसमें पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री है दिया जाता है और इन्हें विभिन्न क्षेत्रों में जो है प्रदान किया जाता है। इनकी अगर हम बात करें तो विभिन्न क्षेत्रों में इन्हें दिया जाता है। इसके साथ साथ पुरस्कार की जो घोषणा है प्रत्येक वर्ष गणतंत्र दिवस पर किया जाता है और यह पुरस्कार भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रत्येक वर्ष मार्च अप्रैल के आसपास राष्ट्रीय भवन में आयोजित एक समारोह में दिया जाता है, ठीक है, तो पहला गलत हो जाएगा, दूसरा सही है। और दो हज़ार चौबीस के लिए जो राष्ट्रपति ने जो पुरस्कार दिया है इसकी अगर हम बात करें तो एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। पाँच लोगों को पद्म विभूषण दिया गया था, सत्रह लोगों को पद्म भूषण, ठीक, और एक सौ दस लोगों को पद्मश्री दिया गया था, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। और इसमें जो यह पुरस्कार दिया गया था इन कुल पुरस्कारों में तीस महिलाएं हैं या पुरस्कार या पुरस्कार प्राप्त करने वाली तीस महिलाएं हैं। और विदेशियों और P I, N I, N R I इन सब की बात करें तो आठ लोग जो है एन आर आई हैं।
आठ लोग एन आर आई हैं और मरणोपरांत यह पुरस्कार जो दिया गया है टोटल नौ लोगों को डेथ की मृत्यु के बाद दिया गया, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, क्योंकि अब सीधे ऐसे क्वेश्चंस न पूछ करके कितने लोगों को मरणोपरांत दिया गया था, या फिर ये भी पूछ सकता है कि कितनी महिलाओं को पुरस्कार दिया गया था या कितने विदेशियों को पुरस्कार दिया गया था, तो सब याद रखिएगा, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। छब्बीसवां विश्व ऊर्जा कांग्रेस दो हज़ार चौबीस निम्नलिखित में से किस शहर में आयोजित किया गया था, यह बताना है। देखिए इसकी अगर हम बात करें, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रॉटरडम, नीदरलैंड में इसका आयोजन हुआ था पच्चीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस, बाईस से लेकर के पच्चीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस के बीच, ठीक, ऑप्शन सी हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान I R I R R I का दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय केंद्र जो है कहाँ स्थापित किया जाएगा? वाराणसी में। राष्ट्रीय अग्निशमन सेवा दिवस दो हज़ार चौबीस का थीम क्या है? राष्ट्रीय अग्निशमन सेवा दिवस दो हज़ार चौबीस का थीम क्या है? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, अग्नि सुरक्षा सुनिश्चित करें, राष्ट्र निर्माण में योगदान दें, ऑप्शन डी। अटल आवासीय विद्यालय योजना उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई एक पहल है जिसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य क्या है यह बताना है। इसका उद्देश्य है निर्माण श्रमिकों के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध कराना, ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका सही है। और इसकी अगर हम बात करें, इसकी अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इस योजना की शुरुआत की गई है, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। तीन मिनट लंबा सूर्य तिलक समारोह जिसमें अयोध्या में भगवान राम की मूर्ति के माथे पर सूर्य की किरण डाली गई, निम्नलिखित में से किस संस्था के योगदान से, किस संस्था के योगदान से ऐसा किया गया था, यह बताना है। यह जो है भारतीय विज्ञान शिक्षा अनुसंधान संस्थान I I S E R Bengaluru के सहयोग से किया गया था, ऑप्शन सी हो जाएगा। मंगल पांडे को अठारह सौ सत्तावन को भारतीय विद्रोह का अग्रदूत माना जाता है। वह निम्नलिखित में से किस पैदल सेना का हिस्सा थे? यह जो है चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री से जुड़े थे, ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना नदी की सहायक नदी है? टोंस, केन, बेतवा या फिर हिंडन। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ये सभी नदियां जो है यमुना की सहायक नदियां हैं, ठीक है, टोंस, केन, बेतवा, हिंडन, ये चारों नदियां इसकी सहायक हैं, ठीक, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए, इसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करना है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करना है। तिरंगा बर्फी यह जी I tag इसे प्राप्त हुआ है। तिरंगा बर्फी कहाँ का है? तिरंगा बर्फी जो है यह है काशी का। थारू कढ़ाई कहाँ का है? थारू कढ़ाई है लखीमपुर खीरी का। बेत और बांस शिल्प, बेत और बांस शिल्प है प्रयागराज। और सुरखा अमरूद, सुरखा अमरूद की बात करें, एक सेकेंड, बेत और बांस शिल्प की अगर हम बात करें, बेत और बांस शिल्प बरेली का है। सुरखा अमरूद जो है यह प्रयागराज का है, ठीक है, अमरूद प्रयागराज का। सही आंसर हो जाएगा चार दो एक तीन, ऑप्शन है।
महादेवी वर्मा श्रमिक पुरस्कार, महादेवी वर्मा श्रमिक पुस्तक क्रय धन योजना निम्नलिखित में से किस वर्ष इसकी शुरुआत की गई थी? इसकी शुरुआत जो है की गई थी 2022 में, 2022 में, और उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, और जिसका उद्देश्य था, जिसका उद्देश्य एक सराहनीय पहल मतलब ये था कि निर्माण श्रमिकों की बेटियों को सशक्त बनाने के लिए इसकी शुरुआत हुई थी। ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से किस संगठन ने B I S B I S सत्रह जीरो पाँच एक गोला बारूद के उच्चतम खतरे स्तर छः से सुरक्षा के लिए भारत का सबसे हल्का बुलेट प्रूफ जैकेट विकसित किया है? किसके द्वारा यह बुलेट प्रूफ जैकेट विकसित किया गया है, यह बताना है। रक्षा अनुसंधान और रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ, भारतीय अंतरिक्ष शोध संगठन, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड या फिर भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। इसका सही आंसर क्या होगा? देखिए इसका जो सही आंसर साथियों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, डीआरडीओ द्वारा। ठीक, ऑप्शन ए। उत्तर प्रदेश संगीत नाट्य अकादमी का स्थापना कब किया गया था? इसका स्थापना हुआ था उन्नीस सौ तिरसठ में, उन्नीस सौ तिरसठ में इसका स्थापना किया गया था। ठीक है, और कहाँ पे है? लखनऊ में। भारतीय सेना में भारतीय नौसेना के कमो कमोडोर के समकक्ष कौन होता है? भारतीय नौसेना के कमोडोर के समकक्ष कौन होता है? इसका सही आंसर ऑप्शन सी ब्रिगेडियर। निम्नलिखित में से कौन सा समिति की सिफारिश सुमेलित है? दिनेश गोस्वामी समिति अपराध और राजनीति के बीच संबंध, वोहरा समिति चुनाव सुधार, इंद्रजीत गुप्ता समिति चुनाव का राज्य वित्त पोषण, तनखा समिति राज्य का पुनर्गठन। कौन सी समिति सुमेलित है यह बताना है। ठीक है, देखिए इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, इंद्रजीत गुप्ता समिति चुनाव राज्य का वित्त पोषण। दिनेश गोस्वामी समिति की अगर हम बात करें यह चुनावी सुधार से संबंधित है। वोहरा समिति यह अपराध और राजनीति के बीच जो गठजोड़ है इससे संबंधित है और दिनेश गोस्वामी चुनाव सुधार से संबंधित है। तनख्वाह समिति की बात करें तो चुनाव कानून और चुनावी सुधार से संबंधित है। ठीक है, चुनाव कानून और चुनावी सुधार से संबंधित है। और इसका गठन कब किया गया था? 2010 में किया गया था। ठीक है, दिनेश गोस्वामी समिति का गठन किया गया था उन्नीस सौ निन्यानवे में, उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ नब्बे में किया गया। ठीक, वोहरा समिति का गठन उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। ठीक है, इंद्रजीत गुप्ता समिति उन्नीस सौ अंठानवे में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से किस राज्य विधानसभा के आम चुनाव में पहली बार ईवीएम का इस्तेमाल किया गया था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गोवा। राष्ट्रीय एकता परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? राष्ट्रीय एकता परिषद की अध्यक्षता की जाती है प्रधानमंत्री द्वारा। ऑप्शन डी हो जाएगा।
और राष्ट्रीय एकता परिषद इसका गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ इकसठ में, ये भी याद रखिएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? कौन सा विकल्प सही है? आयोग के आधे सदस्यों को भारत सरकार या फिर राज्य सरकार के अधीन कम से कम सात वर्ष का अनुभव होना आवश्यक होता है। संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों को अपना पहला कार्यकाल पूरा होने के बाद पुनः नियुक्त किया जा सकता है। कौन सा विकल्प इसका सही है? कौन सा विकल्प इसका सही होगा? देखिए इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए। दोनों विकल्प आपके गलत हैं। दोनों विकल्प गलत क्यों हैं? देखिए इसमें से जो आयोग है इसके अध्यक्ष समेत नौ से ग्यारह सदस्य होते हैं। इसके अलावा आयोग के सदस्यों के लिए भी योग्यता का उल्लेख नहीं किया गया है। इसके अतिरिक्त कि आयोग के आधे सदस्य ऐसे व्यक्ति हों जिन्हें भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन कम से कम दस वर्ष का अनुभव हो, न कि सात वर्ष। कितना? दस वर्ष का। ठीक, तो पहला गलत हो जाएगा। और दूसरा क्यों गलत? यूपीएससी का जो सदस्य है पद पर बने रहने यूपीएससी का राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति नियुक्ति के लिए पात्र होता है, लेकिन भारत सरकार या किसी राज्य में किसी अन्य नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होता है। ठीक है, तो यूपीएससी का जो सदस्य है या किसी राज्य में उस राज्य के उस राज्य का जो आयोग है उसका अध्यक्ष बन सकता है, बाकी वह अन्य कोई पद धारण नहीं कर सकता है। ठीक, तो ये भी गलत हो जाएगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सिविल सेवकों को सेवा से मनमाने ढंग से बर्खास्त किए जाने से सुरक्षा देता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद तीन सौ ग्यारह। राज्य लोक सेवा आयोग एस पी एस सी के बारे में कौन सा विकल्प सही नहीं है? आयोग के अध्यक्ष और सदस्य छः वर्ष की अवधि या बासठ वर्ष की आयु प्राप्त करने तक पद धारण करते हैं। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा हटाया जाता है या अपने कार्य निष्पादन की वार्षिक रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपते हैं, या फिर राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा की गई सिफारिश सरकार के लिए बाध्यकारी नहीं है। कौन सा विकल्प इसका सही है यह बताना है। देखिए इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, यह अपने कार्य निष्पादन की वार्षिक रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपते यह गलत है। इसकी अगर हम बात करें, यह रिपोर्ट जो है अपनी राज्यपाल को सौंपते हैं, न कि राष्ट्रपति को। ठीक है, सी गलत है। केंद्रीय वित्त आयोग के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? भारत के संविधान का अनुच्छेद दो सौ अस्सी या एक अर्ध निकाय अर्ध न्यायिक निकाय के रूप में वित्त आयोग का प्रावधान करता है। वित्त आयोग की सिफारिश सरकार के लिए बाध्यकारी होती है। कौन सा विकल्प सही है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पहला सही दूसरा गलत। क्यों? क्योंकि वित्त आयोग की जो सिफारिश है सरकार के लिए बाध्यकारी नहीं होती है। ठीक है, यह सरकार की इच्छा पर निर्भर करता है, वो चाहे तो मान ले नहीं तो ना माने। ऑप्शन सी हो जाएगा। जनहित याचिका की अवधारणा कहाँ से ली गई है? जनहित याचिका की जो अवधारणा है यह अमेरिका से ली गई है। ठीक है, अमेरिका से लिया गया जनहित याचिका, ऑप्शन बी हो जाएगा। अधिकरणों के बारे में कौन सा विकल्प सही है? अनुच्छेद तीन सौ तेईस ए के तहत अधिकरणों की स्थापना संसद और राज्य विधानसभा दोनों द्वारा की जा सकती है। अनुच्छेद तीन सौ तेईस बी के तहत अधिकरण की स्थापना केवल संसद द्वारा की जा सकती है। कौन सा विकल्प इसका सही है यह बताना है। देखिए इसकी अगर हम बात करें तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, दोनों विकल्प गलत है। देखिए अनुच्छेद तीन सौ तेईस ए के तहत अधिकरण केवल संसद द्वारा स्थापित किया जा सकता है, ठीक है, इसके तहत केवल संसद द्वारा स्थापित किया जा सकता है, ठीक है। और अनुच्छेद तीन सौ तेईस बी के तहत अधिकरण को संसद और राज्य विधानसभा दोनों द्वारा उनकी विधायी क्षमता में आने वाले मामलों के संबंध में स्थापित किया जा सकता है, ठीक, तो दोनों विकल्प गलत हो जाएगा। संतानवा संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार ग्यारह द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान नहीं किया गया था? इसने सहकारी समितियों के गठन के अधिकार को मूल अधिकार बना दिया। सहकारी समितियों को बढ़ावा देने के लिए इसने राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत को शामिल किया और इसने संविधान में एक नया खंड भाग नौ भी शामिल किया। इसने अनुच्छेद दो सौ तिरालीस पी से दो सौ तिरालीस जेड जी को शामिल किया। कौन सा विकल्प इसका सही है, अर्थात कौन जो है संतानवा संविधान संशोधन द्वारा नहीं जोड़ा गया था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इसका यह प्रावधान जो है संतानवा संविधान संशोधन दो हज़ार ग्यारह द्वारा नहीं किया गया था, ठीक, ऑप्शन डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसके पास किसी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार है? किसके पास यह अधिकार होता है? इसका जो सही आंसर वो हो जाएगा ऑप्शन ए, राष्ट्रपति के पास, ठीक है, राष्ट्रपति के पास यह अधिकार होता है। और इसका जो उल्लेख है भाग दस भाग दस अनुच्छेद दो सौ चौवालीस के अनुसार अनुसूचित क्षेत्र अनुसूचित जनजाति क्षेत्र के रूप में नामित कुछ क्षेत्रों के लिए प्रशासन की एक विशेष व्यवस्था की परिकल्पना की गई है, ठीक है। और राष्ट्रपति को किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार दिया गया है, ऑप्शन हो जाएगा। साथियों वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दिया करें और अपने दोस्तों साथियों के साथ वीडियो जरूर शेयर कर दें और अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में जरूर दे दिया करें, ठीक है। भारत में मत देने का जो अधिकार है वह कैसा अधिकार है? भारत में मत देने का अधिकार एक भारत संवैधानिक अधिकार है, ठीक है। भारत में मत देने का अधिकार एक संवैधानिक अधिकार है, ऑप्शन भी हो जाएगा, ठीक। देखिए इसको लेकर के बहुत से वो हैं, कुछ लोग संवैधानिक अधिकार मानते हैं, कुछ लोग कानूनी अधिकार मानते हैं, ठीक है, ऑप्शन भी हो जाएगा। विधान परिषद के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? विधान परिषद के बारे में कौन सा विकल्प सही है? विधान परिषद अविश्वास प्रस्ताव पारित करके मंत्रिपरिषद को हटा नहीं सकती है। विधान परिषद भारत के राष्ट्रपति और राज्य सभा में राज्य के प्रतिनिधियों के चुनाव में भाग नहीं लेती है। इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दोनों विकल्प सही है, दोनों विकल्प सही हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण कैट के सदस्यों की नियुक्ति सर्वोच्च न्यायालय के वर्तमान न्यायाधीश की अध्यक्षता वाली उच्च स्तरीय समिति की सिफारिश पर की जाती है। राज्य प्रशासनिक न्यायाधिकरण सैट के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के वर्तमान न्यायाधीश के परामर्श के बाद की जाती है। आपको बताना है कि कौन सा विकल्प इसका सही है और कथन और कारण के माध्यम से बताना है। देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, पहला तो सही है दूसरा गलत है, ठीक है, पहला सही है दूसरा गलत है।
देखिए, राज्य प्रशासनिक अधिकार जो सेट है, प्रशासनिक अधिकार उन्नीस सौ पचासी केंद्र सरकार को सेट को गठित करने का अधिकार देता है। सेट के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा संबंधित राज्य के राज्यपाल के परामर्श के बाद की जाती है। ठीक है, तो पहला सही हो जाएगा, दूसरा गलत। राष्ट्रीय महिला आयोग के बारे में कौन सा विकल्प सही है? उन्नीस सौ बानवे में गठित यह एक संवैधानिक संस्था है। जयंती पटनायक आयोग की प्रथम अध्यक्ष थी। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर साथियों वो हो जाएगा ऑप्शन बी, दूसरा सही है, पहला गलत है। दूसरा सही हो जाएगा, पहला जो है आपका गलत हो जाएगा। पह-, दूसरा, पहला गलत क्यों है? क्योंकि महिलाओं को प्रभावित करने वाले सभी नीतिगत मामलों पर सरकार को सलाह देने से संबंधित है। ठीक है, और राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम उन्नीस सौ नब्बे के तहत, ठीक, उन्नीस सौ नब्बे के तहत इसका गठन किया गया था। ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति के लिए पात्र है प्रधानमंत्री। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति के लिए पात्र कौन होता है? प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, भारत में सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश या फिर राज्यसभा का उपसभापति। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, ऑप्शन सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस मामलों निम्नलिखित में से किस मामले को दल बदल मामले के नाम से जाना जाता है? कि होती होलोहन मामला, इंदिरा साहनी, I R Coelho या फिर इंदिरा नेहरू गांधी मामला। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर साथियों वो हो जाएगा ऑप्शन ए, कि हो तो होलोहन मामला। ठीक है, कब का है यह मामला? है उन्नीस सौ तिरानवे का, और इसे दल बदल मामला के नाम से जाना जाता है। इंदिरा साहनी की बात करें, यह मामला उन्नीस सौ बानवे का है और इसे विधि के शासन, इसकी मूल संरचना में विधि का शासन जोड़ा गया था। ठीक है, और इसे मंडल मामला के नाम से जाना जाता है, मंडल मामला के। ठीक, और उसके बाद है आपका आई आई को I R Coelho, I R Coelho की बात करें, यह जो है दो हज़ार सात का है, दो हज़ार सात का, और इसके अंदर का अनुसूची नौ का मामला है। ठीक है, इसे जो है अनुसूची नौ का मामला कहा जाता है, या फिर इसमें जो है विधि का शासन, शक्तियों का पृथक्करण, मूल अधिकारों के अंतर्गत आने वाले सिद्धांत, न्यायिक समीक्षा, समानता का सिद्धांत, ये सभी जो है इसके अंतर्गत आता है। इंदिरा गांधी, इंदिरा नेहरू गांधी मामला जो है यह उन्नीस सौ पचहत्तर का है। ठीक, और यह चुनावी संबंधी मामले से संबंधित है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए, इसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करना है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करना है। वर्तमान राज्यपाल, ठीक है, ये दो अप्रैल 2024 की बात है, ठीक है, अप्रैल 2024 के अकॉर्डिंग है। ठीक, तो अगर अपडेट हो गया होगा तो आप लोग उस हिसाब से ये देख लीजिएगा, अपडेट कर लीजिएगा। ठीक है, आंध्र प्रदेश के अब्दुल नजीर, असम की बात करें तो गुलाब चंद्र कटारिया, और महाराष्ट्र की बात करें तो रमेश बैस, और उड़ीसा का रघुवर दास। ठीक है, अपने इसे वर्तमान अपडेटेशन के अनुसार जो है देख लीजिएगा एक बार। ठीक, नेक्स्ट देखिए, कौन जीएसटी परिषद का अध्यक्ष है? वर्तमान समय में कौन जीएसटी परिषद का अध्यक्ष है? केंद्रीय वित्त मंत्री, ऑप्शन बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम ने अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए संयुक्त राष्ट्रीय आयोग को दो अलग अलग निकायों के रूप में गठित कर दिया था? इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर वो हो जाएगा ऑप्शन सी, नवासीवां संविधान संशोधन द्वारा अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों दोनों के लिए अलग अलग आयोग का गठन कर दिया गया, जिसमें अगर हम बात करें अनुसूचित जाति के लिए अनुच्छेद 338 में प्रावधान किया गया है, ठीक, और अनुसूचित जनजाति के लिए अनुच्छेद 338 ए में प्रावधान किया गया, ठीक है, याद रखिएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एक सौ दोवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार अठारह राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग एनसीबीसी को संवैधानिक दर्जा दिया गया था। किसी मामले की जांच करते समय इसे सिविल न्यायालय की सभी शक्तियां प्राप्त होती हैं। कौन सा विकल्प इसका सही है? इसमें आपको कूट के हिसाब से बताना है कौन सा विकल्प सही है। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, कथन और कार्य दोनों सही है लेकिन आरेख की सही व्याख्या नहीं करता है। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना कब की गई थी? अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ बीस में, उन्नीस सौ बीस में, ठीक, ऑप्शन बी। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग अपनी वार्षिक रिपोर्ट किसे प्रस्तुत करता है? राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग जो है अपनी वार्षिक रिपोर्ट प्रस्तुत करता है राष्ट्रपति को। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान करता है? भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति का जो उल्लेख किया गया है अनुच्छेद 350 बी में किया गया, ठीक है, 350 बी के तहत। केंद्रीय सतर्कता आयोग सीबीसी की स्थापना निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश पर की गई थी? अभी ऊपर जो है बताया गया है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, के संथानम समिति की सिफारिश पर उन्नीस सौ चौंसठ में इसका स्थापना किया गया था, ठीक है, ऑप्शन डी। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो के संबंध में कौन सा विकल्प सही है? यह एक सांविधिक निकाय है। सीबीआई के निदेशक की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री की सिफारिश पर की जाती है। कौन सा विकल्प इसका सही है? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, दोनों विकल्प गलत है, दोनों विकल्प गलत हो जाएंगे, ठीक है। देखिए सीबीआई कोई सामरिक संस्था नहीं है, इसे अपनी शक्ति दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम उन्नीस सौ छियालीस से प्राप्त होता है। और केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो अर्थात सीबीआई यह केंद्र सरकार की मुख्य जांच एजेंसी है, ठीक। और इसकी अगर हम बात करें, सीबीआई का नेतृत्व एक निदेशक द्वारा किया जाता है और सरकार तीन सदस्यीय समिति की सिफारिश पर सीबीआई के निदेशक की नियुक्ति करती है, जिसमें अध्यक्ष के रूप में प्रधानमंत्री होते हैं, लोकसभा में विपक्ष के नेता होते हैं, भारत के मुख्य न्यायाधीश या उनके द्वारा नामित सर्वोच्च न्यायालय का कोई न्यायाधीश होता है, ठीक। तो दोनों विकल्प क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ऑप्शन डी। प्रवर्तन निदेशालय के बारे में कौन सा विकल्प सही नहीं है? यह राजस्व विभाग के अधीन एक कार्यालय है, यह एक संवैधानिक संस्था है और यह भारत सरकार की एक प्रमुख वित्तीय जांच एजेंसी है। यह आर्थिक अपराधों और विदेशी मुद्रा कानूनों के उल्लंघन की जांच करती है। कौन सा कथन गलत है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यह एक संवैधानिक संस्था, यह गलत हो जाएगा, ठीक है। यह संवैधानिक संस्था नहीं है, यह एक सांविधिक निकाय है, ऑप्शन बी।
भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 निम्नलिखित में से किसके स्थान पर निर्धारित की गई थी? किसके स्थान पर निर्धारित की? दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर, भारतीय दंड संहिता अठारह सौ साठ, धन शोधन निवारण अधिनियम दो हज़ार दो या फिर भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर के स्थान पर भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता दो हज़ार तेईस लाया गया है, ऑप्शन ए। राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण एनआईए का मुख्यालय कहाँ पे है? इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में, ठीक है। एनआईए का मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसका जो गठन किया गया था दो हज़ार नौ में किया गया था, दो हज़ार नौ में, ठीक है। छब्बीस ग्यारह छब्बीस ग्यारह की घटना के रूप में जो आईएनए का स्थापना वर्ष दो हज़ार आठ के मुंबई आतंकवादी हमले की पृष्ठभूमि में की गई थी, ठीक है, जो छब्बीस ग्यारह की घटना के रूप में। सही आंसर जो है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। ऑप्शन बी, निम्नलिखित में से किस समिति ने राष्ट्रीय कैडेट कोर के गठन की सिफारिश की थी? राष्ट्रीय कैडेट कोर के गठन की सिफारिश एच एन कुंजरू समिति ने की थी, ठीक है, एच एन कुंजरू समिति ने की थी। और इसका गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ अड़तालीस में, ठीक है, एनसीसी, ऑप्शन डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे संसद की अठारहवीं लोकसभा का प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया गया था? अठारहवीं लोकसभा का प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया गया था भर्तृहरि महताब को, भर्तृहरि महताब को। उन्नीस सौ बानवे में लुक ईस्ट पॉलिसी की पहल सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? लुक ईस्ट पॉलिसी पहल जो है यह पीवी नरसिम्हा राव द्वारा प्रस्तुत की गई थी, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे में, ऑप्शन डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य लोकसभा में सीटों की संख्या के अनुसार दूसरे और तीसरे नंबर पर आता है? दूसरे और तीसरे नंबर पे आता है, यह बताना है। देखिए इसकी अगर हम बात करें, पहले नंबर पे अगर हम बात करें तो इस पे तो उत्तर प्रदेश आता है, ठीक है। दूसरे नंबर पे आता है आपका महाराष्ट्र, महाराष्ट्र दूसरे नंबर पे आता है, ठीक है, जिसमें सीटें कितनी हैं? अड़तालीस हैं। उत्तर प्रदेश में अस्सी सीटें हैं। और तीसरे नंबर पे आता है पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल में सीटों की संख्या जो है महाराष्ट्र में अड़तालीस है, पश्चिम बंगाल में जो सीटों की संख्या है वह बयालीस है। तो सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संसद और राज्यों के विधानमंडल द्वारा बनाए गए कानूनों की विषय वस्तु को चित्रित करता है? इसका सही आंसर क्या होगा? देखिए इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद दो सौ छियालीस, अनुच्छेद दो सौ छियालीस। यदि राष्ट्रीय हित में राज्य सूची पर कानून बनाने के लिए संसद की आवश्यकता हो तो निम्नलिखित में से किस प्रकार के बहुमत की आवश्यकता होती है? यदि राज्यसभा उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से ऐसा प्रस्ताव पारित करता है तो कानून बनाया जा सकता है राज्य सूची के विषय पर, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, ठीक है। और इसका जो उल्लेख किया गया अनुच्छेद दो सौ उनचास में किया गया है, ऊपर जो है डिस्कस किया गया है इस बारे में। लोकसभा के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष को निम्नलिखित तरीके से पदमुक्त किया जा सकता है, किस विधि से? लोकसभा का एक प्रस्ताव सदन के सभी तत्कालीन सदस्यों के बहुमत से पारित, दो तिहाई सदस्यों के बहुमत उपस्थित और मतदान करने वाला, सदन की कुल सदस्य संख्या का दो तिहाई बहुमत या फिर उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के पचास प्रतिशत से अधिक बहुमत। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन ए, लोकसभा के एक प्रस्ताव सदन के सभी तत्कालीन सदस्यों के बहुमत द्वारा जो है हटाया जा सकता है। और इसका जो उल्लेख किया गया है अनुच्छेद चौरानवे में किया गया, ऑप्शन ए। राज्य के महाधिवक्ता के बारे में कौन सा विकल्प सही है? महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। वह ऐसे व्यक्ति होने चाहिए जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त होने की योग्यता रखते हों। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर साथियों वो हो जाएगा ऑप्शन बी, दोनों विकल्प आपका सही हो जाएगा, दोनों विकल्प सही हो जाएगा। ठीक है, दोनों विकल्प आपका सही है। और इसका जो उल्लेख किया गया अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में किया गया। ठीक है, ऑप्शन बी। उच्च न्यायालय की शक्ति के बारे में कौन सा विकल्प सही नहीं है? उच्च न्यायाधीश के पास बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, उत्प्रेषण, अधिकारी परीक्षा और प्रतिषेध रिट जारी करने की शक्ति है। भारत में उच्च न्यायालय के पास मूल अधिकारों के प्रवर्तन के साथ साथ अन्य उद्देश्यों के लिए रिट जारी करने की शक्ति है। उच्च न्यायालय के पास संघ की किसी भी कार्यकारी और विधायी कार्रवाई की न्यायिक समीक्षा करने की शक्ति और अधिकार है। उच्च न्यायालय के पास राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित विवाद का निर्णय करने की शक्ति है। कौन सा विकल्प इसका सही है अर्थात गलत है? वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित कोई विवाद अगर उठता है तो वह उसका जो समीक्षा करने की शक्ति है केवल सुप्रीम कोर्ट के पास है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के पास, डी हो जाएगा, यही गलत है। संयुक्त राष्ट्र के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसका स्थापना चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को किया गया था। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में पाँच अस्थायी और दस अस्थायी सदस्य सहित कुल पंद्रह सदस्य होते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय संयुक्त राष्ट्र का एकमात्र विशिष्ट अंग है जिसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। हिंदी संयुक्त राष्ट्र की छह आधिकारिक भाषाओं में से एक है। कौन सा विकल्प गलत है? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपको ऑप्शन ऑप्शन डी। संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषा हिंदी है या गलत है? ठीक है, हिंदी संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषा नहीं है। ठीक, तो डी जो है वो गलत हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, इसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सुनिश्चित करना है। नेसेट संसद का नाम और देश। नेसेट किस देश के संसद का नाम है? नेसेट की अगर हम बात करें तो यह इजराइल की संसद संसद को नेसेट कहा जाता है। इजराइल की संसद को नेसेट। और इंपीरियल डाइट, इंपीरियल डाइट जो है यह जापान का संसद है। ठीक है, और उसके बाद है नेशनल पीपुल्स कॉन्फ्रेंस, यह जो है चीन का है। और मजलिस जो है ईरान का है। सही आंसर हो जाएगा आपका चार दो एक तीन, ऑप्शन डी, ऑप्शन ए चार दो एक तीन, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से कौन भारत के पंचशील समझौते का सिद्धांत है? गैर आक्रमण, अहस्तक्षेप, गुट निरपेक्ष, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व। कौन सा विकल्प इसका सही होगा? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, एक दो चार, एक दो चार। ठीक है, गुट निरपेक्ष नहीं है, गुट निरपेक्ष अलग है। अगर इसकी पंचशील की अगर हम बात करें, जो पंचशील है उसमें एक दूसरे के क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता के लिए पारस्परिक सम्मान करना, पारस्परिक गैर आक्रमणता, पारस्परिक गैर हस्तक्षेप, समानता और पारस्परिक लाभ, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व। ठीक है, गुट निरपेक्ष इसका भाग नहीं है, ऑप्शन भी हो जाएगा।
भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण उदय एक सामुदायिक निकाय के रूप में निम्नलिखित में से किस वर्ष इसका गठन किया गया था? इसका गठन किया गया था 2016 में, 2016 में। किसी दल को भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा राष्ट्रीय दल घोषित किए जाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शर्तें पूरी होनी चाहिए? इसे चार या अधिक राज्यों में मान्यता प्राप्त हो, यदि इसने कम से कम छह राज्यों में से लोकसभा की कुल सीटों में से कम से कम दो प्रतिशत सीट प्राप्त कर लिया हो, या फिर यदि यह आम चुनाव में राज्य में डाले गए कुल वैध मतों में से आठ प्रतिशत प्राप्त करती हो, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसे चार या चार से अधिक राज्यों में मान्यता प्राप्त होना चाहिए, ठीक है, राज्य स्तरीय पार्टी का दर्जा प्राप्त होना चाहिए, ऑप्शन ए। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में प्रावधान किया गया कि प्रत्येक राज्य भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के बच्चों को शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देने की पर्याप्त सुविधा प्रदान करेगा? किसमें बोला गया है? इसका जो उल्लेख किया गया है वह किया गया है अनुच्छेद 350 सब क्लॉज ए में, ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, इसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करना है। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से संबंधित कुछ राजनीतिक दल हैं और उनका गठन दिया गया है, कब किया गया था ये बताना है। भारतीय जनसंघ का गठन हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक, भारतीय जनसंघ का उन्नीस सौ इक्यावन में, और A I D M K, A I A D M K इसका जो गठन हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में। तेलुगु देशम पार्टी उन्नीस सौ बयासी, समाजवादी पार्टी उन्नीस सौ बानवे, समाजवादी पार्टी उन्नीस सौ बानवे। सही आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, तीन दो चार एक। भारत में पहला नगर निगम कहाँ स्थापित किया गया था? भारत में पहला नगर निगम का स्थापना जो किया गया था वह मद्रास में किया गया था। कब किया गया था? मद्रास में जो पहला नगर निगम स्थापित हुआ था सोलह सौ अठासी में, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद जिला योजना समिति से संबंधित है? इसका सही आंसर ऑप्शन ए, अनुच्छेद दो सौ तिरालीस जेड डी, यह जिला योजना समिति से संबंधित है। न्याय विकास पोर्टल के बारे में कौन सा विकल्प सही नहीं है? इसे सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा प्रारंभ किया गया है और इसका उद्देश्य जिला एवं अधीनस्थ न्यायपालिका के लिए बुनियादी सुविधा के विकास हेतु केंद्र प्रायोजित योजना की निगरानी करना। कौन सा विकल्प इसका सही नहीं है? इसका सही आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, पहला जो है यह गलत है। क्यों? क्योंकि यह पोर्टल कानून एवं न्याय मंत्रालय के अंतर्गत आता है, न कि सामाजिक न्याय और अधिकारिता। पहला गलत हो जाएगा। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के बारे में कौन सा कथन सही है? इस राष्ट्रपति इसका अध्यक्ष होता है, पदेन अध्यक्ष, और यह एक वार्षिक रिपोर्ट तैयार करता है और इसे केंद्र सरकार के समक्ष प्रस्तुत करता है। कौन सा विकल्प इसका सही होगा? कोड के हिसाब से आपको सही आंसर का चयन करना है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दूसरा सही, पहला गलत है। पहला गलत क्यों है? क्योंकि प्रधानमंत्री जो है इसका पदेन अध्यक्ष होता है, न कि राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री होता है, ठीक है, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सा शास्त्रीय भाषाएं की घोषणा सही सुमेलित है? तमिल दो हज़ार चार, तेलुगु पाँच, कन्नड़ आठ, उड़िया चौदह। कौन सा विकल्प इसमें से सही है? देखिए इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा option B, option B, Telugu दो हज़ार पाँच। देखिए अगर हम बात करें वर्तमान समय में जो शास्त्रीय भाषाएं हैं वह टोटल इनकी संख्या छः है, जिसमें से तमिल को तमिल को 2004 में क्षेत्रीय भाषा का, शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था, शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया था। संस्कृत जो है, संस्कृत को 2005 में शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया था। तेलुगु जो है, तेलुगु को 2008 में, ठीक है, तेलुगु को 2008 में। कन्नड़ जो है, कन्नड़, कन्नड़ को 2008 में। मलयालम, मलयालम जो है, मलयालम को 2013 में और ओडिया जो है इसको 2014 में, ठीक। तो याद रखिएगा, याद रखिएगा तमिल को 2004 में, संस्कृत को 2005 में, तेलुगु और कन्नड़ को 2008 में, मलयालम को 2013 में और ओडिया को 2014 में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, विकेंद्रीकरण पर रॉयल कमीशन नियुक्त किया गया था कब? विकेंद्रीकरण पर रॉयल कमीशन की नियुक्ति कब की गई थी? इसकी नियुक्ति की गई थी 1907 में, ठीक है, 1907 में। नेक्स्ट देखिए, और आज का लास्ट क्वेश्चन, यदि राज्य विधानमंडल का कोई सदस्य कब तक बिना अनुमति के सभी बैठकों से अनुपस्थित रहता है तो सदन उसकी सीट को रिक्त घोषित कर सकता है? साठ लगातार जो है 60 दिन अर्थात 2 माह तक, ठीक है। तो ये था आज का last question. I hope video आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले। किसी भी क्वेश्चंस को लेकर के कोई डाउट हो, कंफ्यूज, कंफ्यूजन हो, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं और अपना फीडबैक जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दे दिया करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।